ये किटी कितनी प्यारी है। ये सबसे अच्छी है। वाह, डॉल्स बेहतर होती हैं, जो भी हो। मेरे पेट में गुड़गुड़ हो रही है। मुझे बहुत भूख लगी है। मुझे स्नैक चाहिए। आखिरकार वो चली गई। मेरे पास यही मौका है, पर थोड़ा जल्दी करना होगा। बस जैस्मिन मुझे ना देख ले। <laughs> बहुत मजा आएगा। मैं वापस आ गई और मैं यमी चॉकलेट लेकर आई हूँ। रुको, मेरी डॉल। क्या ये क्या हुआ? पता नहीं तुम क्या बात कर रही हो। ये बहुत गंदा है। क्या कुछ हुआ है? ये कैसे हो गया? ये एक मिस्ट्री है। ये तुमने किया? मुझे डॉल डॉक्टर को बुलाना होगा। <laughs> एक इमरजेंसी है, हर जगह स्नॉट फैला हुआ है। मुझे मजा आ रहा है। ये बहुत टेस्टी है। इससे बेहतर और क्या होगा? मैं ये पूरा दिन खा सकती हूँ। यमी। और मुझे और चाहिए। मुझे वो कैंडी दो। तुम कैंडी नहीं ले सकते, ये ह्यूमन फूड है। मुझे ऐसे मत देखो। ये सब रूल्स मैंने नहीं बनाए। हे मिंडी, मेरे नई डॉल से मिलो। वो विश्वास नहीं होता। जरा इसका टॉप देखो, कितना सुंदर है। अच्छा लग रहा है ना? मेरी डॉल बहुत स्टाइलिश है। ये गलत बात है, मेरी डॉल के पास तो ऐसा कुछ फैंसी नहीं है। ओ, उदास मत हो, कोई बात नहीं। तुम्हारे लिए कहना आसान है। रुको, मेरे पास एक आइडिया है। मुझे बस थोड़ी कैंडी चाहिए। हाँ, रुको, भरोसा रखो, मैं जानती हूँ क्या करना है। प्लेट पर कैंडी रख देंगे, ऐसा ही पूरी प्लेट पर करेंगे। अलग अलग कलर्स इस्तेमाल करने हैं। ये कलरफुल होना चाहिए। देखकर भूख लग गई। बस होने ही वाला है। ये बस आखिरी पीस है। अब प्लेट पर पानी डालेंगे। मुझे कैंडी को कवर करना है और अब होगा जादू। कलर्स मिक्स होना शुरू हो गए। वाह, कितना सुंदर है, बिल्कुल रेनबो जैसा। क्या तुमने देखा? डॉल के टॉप को पानी में डाल देंगे। अब इसके सूखने का इंतजार करेंगे। वाह, बहुत अच्छा लग रहा है। हे मिंडी, ये देखो। अरे वाह, ये तो शानदार है। ये तुमने किया? वाह, शुक्रिया जैस्मिन। चलो अब खेलें। वाह, कितनी बढ़िया मूवी है। मेरी तो इससे नजरें ही नहीं हट रही। मुझे बहुत मजा आ रहा है। पॉपकॉर्न बहुत क्रंची है। कोई इसके और मेरे बीच नहीं आ सकता। हाँ? ओह, हाय मॉम।
मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ है। ये एक नई डॉल है।
क्या? चलो जाओ, मुझे देखना है। वाह, क्या दिन है। Thanks mom, ये मेरी बेस्ट फ्रेंड बन जाएगी। वो जरा इसे तो देखो, ये कितनी सुंदर है। एक सेकंड रुको, ये नहीं चलेगा।
क्या हुआ हनी? क्या हो गया?
इसके बाल देखो, ये बिल्कुल स्ट्रेट है। ये कर्ली होने चाहिए।
ओह, माफ करना हनी, मैं समझ गई। ये स्ट्रॉ, इससे सब ठीक हो जाएगा। इस डॉल को सैलून जाना होगा। सबसे पहले मुझे एक बाउल चाहिए और गर्म पानी का एक जग। पानी को बाउल में डालेंगे। अब इसमें डॉल के बाल डालेंगे। ये एकदम गीले हो जाने चाहिए। अब इसे कंघी करेंगे। डॉल को पैम्पर किया जा रहा है। अब स्ट्रॉ को सेक्शंस में काट लेंगे, बिल्कुल इस तरह। ये बराबर साइज के होने चाहिए, बहुत सारे चाहिए। अब डॉल के बालों को स्ट्रॉस के ऊपर लपेटेंगे। ये कॉलर्स की तरह काम करेंगे। अब पिन से इन्हें टिका देंगे। अब इन्हें दोबारा गीला करना है और ये आखिरी बार होगा। मैं तुम्हारे बाल देखने का इंतजार नहीं कर सकती। इस डॉल को कैटवॉक पर जाना चाहिए। मैं मिंडी को दिखाने का इंतजार नहीं कर सकती। हे, जरा ये देखो।
वाह, बहुत कूल है। हम एक जैसे लग रहे हैं। आप सबसे अच्छी हो मॉम, ये परफेक्ट है।
शुक्र है मैं मदद कर पाई।
मेरी डॉल सबसे सुंदर है, वो हमेशा बहुत अच्छी लगती है। मुझे उसका फैशन सेंस बहुत पसंद है। Hello mommy.
हाय हनी, क्या दिन था। शुक्र है मैं घर आ गई। तुम्हारे साथ समय बिताने का मौका मिल गया। वो कितनी प्यारी है।
वाह, ये हैंडबैग तो देखो, इसमें मेरी डॉल की सारी चीजें आ जाएंगी। बहुत जगह है। एक मिनट रुको, इसमें एक छेद है। ये नहीं हो सकता, बहुत बुरा हुआ। अब मेरी डॉल का मजाक बनेगा। मॉम, मदद करो।
ओह नहीं, ये ठीक नहीं हुआ। मुझे देखने दो। ये तो परेशानी की बात है। मुझे सोचने दो। मेरे पास यहाँ एक प्लास्टिक बैग है। मैं जानती हूँ क्या करना है। चलो काम पर लग जाएं। टेबल पर प्लास्टिक बैग रखेंगे। अब हमें कैंची चाहिए। बैग से एक सेक्शन काटेंगे। एक बड़ा स्क्वायर चाहिए होगा। ये साइज में ठीक लग रहा है। अब हमें टेप चाहिए। इसे प्लास्टिक की एक साइड पर चिपका देंगे इस तरह। अब इसे ऊपर की लेयर पर लगाएंगे। अब हम इसे खोल सकते हैं। बढ़िया लग रहा है। इसे आधे में फोल्ड करेंगे। हमें और कट्स लगाने होंगे। इसे कोने से निकालेंगे। ज्यादा नहीं काटना, इतना काफी है। अब इसे खोल लेंगे। अब इसे स्टिकर से सजाएंगे। ये बहुत प्यारा लगेगा। लगता है ये तैयार है। ओह जैस्मिन, देखो मेरे पास क्या है। ये तुम्हारी डॉल के लिए।
हाँ, ये क्या है? अरे वाह, मुझे यही तो चाहिए। मैं इसे ट्राई करने का इंतजार नहीं कर सकती। ये बहुत बढ़िया है मॉम, मेरी डॉल बहुत खुश हो जाएगी। जरा इसे देखो।
शांति मिली।
चलो शॉपिंग करने चलें।
जिंदगी बढ़िया है, पर उसमें कुछ रंग भरना और भी मजेदार हो जाता है। आपको सुकून देने के लिए। कितना कूल है ना? रुको रुको, तुम कह सकते हो कि ये मेरा शानदार नया फोन केस है। मैं तुम्हें बता सकती हूँ मैंने इसे कैसे बनाया या फिर मैंने इसे क्यों बनाया। मैं इसे बाद में इस्तेमाल करूंगी। मैथ क्लास किस तरफ है?
वो गीला फर्श। ओह नहीं, फिर नहीं। अरे यार, मेरा फोन और केस पूरा खराब हो गया। मुझे नहीं लगता ये अब निकलेगा। बुरी किस्मत। वैसे ये काफी कूल है। नेल पॉलिश सिर्फ नेल्स पेंट करने से भी ज्यादा काम कर सकती है। थोड़ी पानी में डालें, ज़िगज़ैग मोशन में। देखा ये इसमें कैसे तैर रहे हैं। अब इसमें सीधा केस रख दें और थोड़ा सा हिलाएं। ये देखो, ये अच्छे से सूख भी गया, हजारों में से एक। और ये ऐसे बना था दोस्तों। हे, देखो तो। माफ करना, जरा वो पढ़ोगी? ओह अच्छा ठीक है। हाँ, ये कैसे हो सकता है? हे, पकड़ो। मैं इसे नहीं पकड़ पाया, वो जा रहा है। तुम लोग नोट्स पास कर रहे हो, अब ये मेरा है। अब केविन कभी जान नहीं पाएगा मैं उसे प्यार करती हूँ। पर उम्मीद अभी भी बाकी है। ये साधारण नोटबुक देखो, ये एक सीक्रेट मैसेज पासर बनने वाला है। घबराइए नहीं, इतने कलर्स किसी वजह से ही है। पर पहले हम इस पूरे को कवर कर देंगे। जब टेप अपनी जगह पर आ जाए तो काला पेंट लें, पेंट ब्रश या फिर रोलर इस्तेमाल करें। बस ध्यान रहे कि इसकी परत गाढ़ी हो। बस हो ही गया। जब ये सूख जाए तो एक नुकीली टिप से जो लिखना चाहे वो लिख दें। और यहाँ पर एक प्यार का मैसेज होगा। कितना सुंदर है। केविन, शुक्रिया, पर मुझे बुक क्यों चाहिए? हाँ,
आगे देखो क्या लिखा है बेवकूफ।
वो मुझसे प्यार करती है। खैर, हम दोनों ही करते हैं। मेरा दिल धड़क रहा है। ये अपनी नोटबुक वापस ले लो।
हे, क्या?
ये बस मेरी नोटबुक है, देखो। तो फिर ठीक है। फिर बच गई। क्या एक बड़े हॉट डॉग के साथ केचप से बेहतर कुछ हो सकता है? इतना मेरे लिए बहुत है।
लाओ दो, शुक्रिया। हाँ बिल्कुल, और ज्यादा। वो बकवास। तो मैं कहाँ थी? ये तैयार है, मेरे पास आओ। ये क्या था? मेरी शर्ट। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? ये गलती से हुआ है, मैं इसे ठीक करती हूँ। नहीं नहीं, रो मत। हाँ पता नहीं। आहा, मैं ठीक कर दूंगी। ठीक है, तो ट्राई कर लेते हैं। देखा मार्कर पानी में कैसे लीक होता है। अब आई स्प्रे बॉटल की बारी। तैयार हो? अब इस खराब शर्ट का एक मेकओवर होगा। इसे फोक से इस तरह घुमाएं और अपने हाथ से इकट्ठा कर लें। अब रबर बैंड से रैप करें और कलर्ड वाटर स्प्रे करें। इसे मजेदार बनाने के लिए अलग अलग कलर इस्तेमाल करें। हर सेक्शन में अलग अलग स्प्रे। लगता है ये हो गया। देखो, ये बन गया एक मास्टरपीस। ये पहले से बहुत बेहतर लग रही है। केचप का निशान भी नहीं दिख रहा। Love you bestie. ये सारा मेरा ही प्लान था। धूल मेरे आगे टिक नहीं सकती। सफाई कभी खत्म नहीं होती। ये यहाँ कैसे आ गया? ये नहीं चल सकता। तुम्हारा समय वहाँ खत्म होता है। ये गम का काफी बड़ा टुकड़ा है और स्टिकी भी। पता नहीं ये किसके हैं। केविन के बालों में ब्लॉन्ड है। पता नहीं। और उसका क्या? नहीं, उसके बाल काफी डार्क हैं। समझ में नहीं आ रहा। और वो लड़की? हो सकता है ये इसी के हो। मैं पास में जाकर देखती हूँ। ये इसे मैच कर रहे हैं। अब मैं इसका क्या करूँ? मुझे थोड़ी मदद चाहिए। अरे यार, ये प्लेडो देखें, ये गम जैसी लग रही है ना?
इस पर थोड़ी ग्लू लगाएं और एक छोटा मैग्नेट चिपका दें। मैंने ऐसा बंच बनाया। हाँ, इससे उसे सबक मिलेगा। आह, वहां जाकर देखती हूँ। आह, क्या दिन है। एओ, क्या ये चबाए हुए गम के पीसेस हैं? ऐसा कौन ही करेगा? ये प्ले डो है। ये क्या भी ने किया है? ओह हे, क्या चल रहा है? ये तुम्हारा ही किया धरा है। तुम्हें अपने किए का सबक मिला? ये वही गम है। ये मेरी है? वुप्स, माफ कर देना। दोस्ती कर ली। ठीक है, सब माफ किया। चलो अब इसे शेयर करें। मैंने शेयर करने को कहा। लगता है मौका मिल गया। केविन मेरे सपनों का राजकुमार है। हाँ, यही मौका है। हे केविन, क्या पढ़ रहे हो? केविन, मेरे लिए रुको। ये बुक अच्छी है ना? मुझे पता है। बुक ट्विंसीज। हाँ, मैं थोड़ा आगे हो जाऊं। वो मुझसे नफरत करता है। मेरे बाल तो ठीक है ना? हमारी और भी चीजें एक जैसी होनी चाहिए। अब मुझे मेक ओवर करना है। इस मार्कर को देखें। हेयर मास्क को कलर करने के लिए इसकी इंक इस्तेमाल करें और फिर इसे अच्छे से मिलाएं। और ये तैयार है। आप ये अलग अलग रंगों से भी बना सकते हैं। ग्लव्स पहनकर इसे अपने बालों में लगाएं। अब इसे फॉइल में रैप कर लें। जितने चाहे उतने बालों पर लगाएं। अब हम इंतजार करेंगे। देखने के लिए तैयार हो? कितना कूल है। सैलून जाने की जरूरत ही नहीं। ये शानदार है। हाँ। हे, तुमने अपने बाल कलर कर लिए?
हमारी तो काफी चीजें एक जैसे हैं। लगता है सब तैयार है। मैं चाहती हूँ ये पार्टी परफेक्ट हो। एक मिनट रुको, ये ठीक नहीं लग रहा, पर हम इसे ठीक कर देंगे। इन कपकेक्स को यहाँ रखेंगे। इसे सीधा कर देते हैं। कैसा लग रहा है? मैं अभी भी खुश नहीं हूँ। हे लिली, अच्छा लग रहा है। ओह नहीं, मिकी बैठ मत जाना। हाँ? नहीं! ओह नहीं, ये ठीक नहीं हुआ। ये काउच इतना स्क्विशी क्यों है? ओह नहीं, मैं केक्स पर बैठ गई। इतने भी बुरे नहीं लग रहे। ऊप्स, पर कोई बात नहीं, मैं ठीक कर सकती हूँ। वो कहाँ जा रही है? देखा, मैंने कहा था ना मैं। वो! ओह, मेरी चिंता मत करो, केक्स को बचाओ। ओह नहीं, केक्स की बारिश हो गई। तुम ठीक तो हो मिकी? ये प्लान के मुताबिक नहीं हुआ। मुझे माफ कर दो लिली, मैं बस मदद करना चाहती थी। ये मेरे साथ ही क्यों होता है? पार्टी खराब हो गई, ये गलती से हुआ। जरा रुको, मेरे पास एक और आइडिया है। पहले ये पॉप्सिकल मोल्ड्स लेंगे, मोल्ड में केक पीसेस डालेंगे, रेनबो इफेक्ट बनाते हुए। बस ध्यान रहे ये अच्छे से प्रेस कर दें। अब अच्छा लग रहा है। हमने केक में पॉप्सिकल स्टिक्स लगा दी। अब इसे मेल्टेड चॉकलेट में डुबोएंगे। बस चॉकलेट को सेट होने देंगे। अब इसे चॉकलेट से ही सजाएंगे। इस तरह ड्रिजल करेंगे और अलग अलग कलर के चॉकलेट से इसे सजाएंगे। कितनी बढ़िया लग रही है। एक बार व्हाइट चॉकलेट के साथ भी करेंगे। देखो मेरे पास क्या है। वाह, बहुत यम्मी लग रहे हैं। मुझे पसंद आया मिकी। वाह, ये स्वादिष्ट है। मुझे और चाहिए। हे पेनी, देखो। क्या हुआ, क्या है? ओह, ये मेरी फेवरेट जीन्स थी। शर्म की बात है। ओह हे, नहीं, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। ओह, मुझे लगा कस्टमर मिल गया। कोई मेरी चॉकलेट नहीं खरीद रहा। हे, ये लो। यार, सबको चॉकलेट पसंद होती है। मैं क्या गलत कर रही हूँ? अब मैं पपी नहीं ले पाऊंगी। मैं करूँ क्या? खैर, ये सपना ही बनकर रह जाएगा। लैंडिंग में थोड़ी दिक्कत हुई, पर मैं आ ही गई। ओह हाय लिली, उदास क्यों हो? तुम्हारी चॉकलेट कोई खरीद नहीं रहा। मैंने हर कोशिश की। ओह, मेरे पास एक आइडिया है, मेरे साथ आओ।
वो क्या ये सेफ है? हम कहाँ जा रहे हैं? हम उस कैसल में जा रहे हैं। मेरे किचन में स्वागत है। वाह, इतनी सारी कैंडी, कितना कूल है। हमें स्वादिष्ट चॉकलेट्स बनानी होंगी, इससे सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पहले हमें ये मोल्ड चाहिए। मोल्ड में चॉकलेट हार्ट बनाएंगे। ओह, कितना प्यारा है। थोड़े और बनाएंगे, पर अलग अलग चॉकलेट इस्तेमाल करेंगे। हम चाहते हैं कि अच्छा दिखे। अब इन्हें कवर कर देंगे। ये पर्पल चॉकलेट कितनी वाइब्रेंट है। मोल्ड को अच्छे से भर देंगे। अब इसके सेट होने का इंतजार करेंगे। अब इसे मोल्ड से निकाल लेंगे और ये तैयार है। कितनी सुंदर है। तुम्हें कैसी लगी? वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छी लग रही है। अब जाकर इसे बेचो। ये जरूर काम करेगी। दुकान खुल गई है। मैं पहले आया था। सबके लिए काफी है। सब बिक गई। वाह, ये देखो, अब मैं अपना डॉग ला सकती हूँ। और ये सिर्फ मेरी फेरी गॉडमदर की वजह से हुआ है। तुम कितने प्यारे हो। उम्मीद है मैं ठीक लग रही हूँ। शुक्र है मैंने बाल धो लिए। चलो जल्दी करो। मैं अच्छी लग रही हूँ हमेशा की तरह। कैमरा के सामने बिल्कुल नेचुरल हूँ। ओह, एलेक्स बहुत प्यारा लग रहा है। मैं बोर हो रहा हूँ। हाय मिकी। मैं बहुत नर्वस हूँ। मुझे फोटो नहीं खिंचवानी है। इतने सारे पिंपल्स आ रखे हैं। ये आउटब्रेक आज ही होना था क्या? मेरी बारी। थोड़ा जल्दी कर ले। शायद इतने भी बुरे नहीं लग रहे। अरे नहीं, बहुत भयानक है। अब मैं क्या करूं? आखिरकार। रुको, मैंने आज ब्रश किया था। नेल्स चबाने मुझे पसंद नहीं है। ये पेंसिल चबा लेती हूँ। चलो चलिए। जरा रुको, मेरे पास एक आइडिया है। मैं इस इरेजर को काट देती हूँ और शेप दे देंगे। यही तो चाहिए। अब मुझे अपनी लिपस्टिक चाहिए। इरेजर को लिपस्टिक पर रब करेंगे, कोट करेंगे। अब इसे फेस पर डैब करेंगे। सारे पिंपल्स कवर हो जाएंगे। कितना अच्छा आइडिया है। मैं क्यूट लग रही हूँ। फोटो से पहले एक और चीज, बाल खोल लेते हैं। लगता है मैं तैयार हूँ। हाय, मुझे भी फोटो खिंचवानी है। अच्छी साइड लेना। मजाक कर रही हूँ, मैं हर एंगल से अच्छी दिखती हूँ।
वाह, क्या लुक है। आओ बैठो। आज पक्का बहुत अच्छी पिक्चर्स आएंगी। थोड़ा इधर होना। हाँ, बिल्कुल यही। स्माइल करो। ये कैसा है? परफेक्ट। मुझे बहुत खुशी हुई तुम आए। हाय, ये तुम्हारे लिए मिकी। उम्मीद है तुम्हें पसंद आए। वाह, खूबसूरत है। मैं इसे पहनना चाहूंगी। शुक्रिया लिली, अच्छा लग रहा है। तुम सबसे अच्छी हो। शांति मिली। मुझे मिकी को गिफ्ट देना होगा। शायद इसमें कुछ हो। वो, मैं अमीर हो गई। ओह, शायद नहीं। मैं इसका क्या करूं? चलो शॉपिंग करने चलें। हे भगवान, बहुत बढ़िया चीजें हैं। मिकी को क्या पसंद आएगा? हाय, मैं आपकी मदद करूं? हमारे पास हर किसी के लिए गिफ्ट्स हैं। मुझे मेरी बेस्टी के लिए चाहिए। मुझे वो पॉकेट अच्छा लग रहा है, पर वो बहुत महंगा है। ओह, एक डायनासोर। नहीं, मैं नहीं खरीद सकती, इतना बजट नहीं है। अच्छा, मैं आपकी मदद करती हूँ। मेरे पास एक चीज है। ये कैसा रहेगा? वो, ये परफेक्ट है। ये मुझे दो और पैसे भी। मुझे नहीं पता था ये हो जाएगा। ये कैसा मजाक है? अब सब खराब हो गया। ओह, उदास मत हो। तुम्हें कैंडी चाहिए? हाँ, मुझे कैंडी पसंद है। Thanks. कम से कम ये मुझे निराश नहीं करेगी। हाँ, रुको, मेरे पास एक आइडिया है। ये गमी बेयर्स चाहिए होंगे और एक सर्कुलर मोल्ड। गमी बेयर्स को मोल्ड में डालेंगे। बस ये आखिरी है। अब हमें क्लियर एपॉक्सी रेजिन चाहिए। इसे मोल्ड में डालेंगे और सारे गमी बेयर्स को कवर कर देंगे, बिल्कुल इसी तरह। लो, अब इसके सेट होने का इंतजार करेंगे। अब इसे मोल्ड से निकाल सकते हैं और मेरा कस्टम ब्रेसलेट बन गया। कितना कलरफुल है, प्यारा है ना? मैं पार्टी के लिए तैयार हूँ। मैं बता रही हूँ ना, यूनिकॉर्न सच में होते हैं। नहीं, नहीं होते। मैं जा रहा हूँ। वो गए। <laughs> ये हमारा सीक्रेट है। मुझे आर्ट करना सबसे ज्यादा पसंद है। हाँ, नहीं, ये बकवास है। हाँ, मैं दोबारा ट्राई करता हूँ।
ये और भी बुरा है। मुझसे यूनिकॉर्न नहीं ड्रॉ हो रहे। हे, मैं मदद करती हूँ। <laughs> देखो, मैं दिखाती हूँ। पहले हम यूनिकॉर्न लिखेंगे। ये सीक्रेट है। देखा, अब इसमें से यूनिकॉर्न बन जाएगा। अब बस तुम्हें इसमें कलर करना है और ये सबसे अच्छा है। रेनबो मेन सबको बहुत अच्छे लगते हैं। और ये बन गया। देखो कितना प्यारा है। ये लो, ये वाला तुम्हारे लिए। वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। जी हाँ, तो इन टेस्ट के ग्रेड्स देते हैं। ओह, ये वाला कितना प्यारा है। इसे प्लस मिलना चाहिए। अगला। ओह, ये बहुत बेकार है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं। इसे साफ काम करना चाहिए। Be neat. ये क्या? ये कैसा टेस्ट स्कोर है? खैर, तुम उन्हें ब्लेम करोगे। खैर, तुम वो सब कैसे कर लेते हो? ओह अच्छा, वो आसान है। ओह, मैं समझ गया। अब समय है थोड़ी यूनिकॉर्न ओरिगामी स्किल्स का। बस अच्छे से फोल्ड करना है और मुझे इसका कोई ड्रैगन नहीं बनाना या फिर कुछ उससे भी बुरा। आप सोच सकते हैं। हम फोल्ड्स को एकदम कड़क रखेंगे। और अब सबसे मुश्किल स्टेप, इसे टक करना। बढ़िया, हम इस क्रीज को फ्लैट कर देंगे। अब हम ड्राइंग शुरू करेंगे। आंख बनाने से शुरू करते हैं। अब एक रेनबो मेन और हॉर्न। देखो, बन गया। अब मेरा टेस्ट गंदा नहीं होगा। ये रहा मेरा टेस्ट। अब ये बिल्कुल साफ है। दिखाओ जरा इधर। बहुत बढ़िया, तुम्हें भी प्लस मिलना चाहिए। वाह, हाँ, मैंने कर दिखाया। हे, क्या तुम? ओह नहीं, पार्टी, वो भी बर्थडे पार्टी। उप्स, मैं अभी आता हूँ। ओह नहीं, अब मैं क्या करूँ? यहाँ आसपास कुछ तो होगा जो मैं उसे गिफ्ट के तौर पर दे पाऊँ। ये क्लियर सेलफोन केस, हाँ, इससे काम बन जाएगा। ये रही एक डिश। अब क्रेप पेपर को काटना होगा। मैं इसे कुछ स्ट्रिप्स में काटूंगा।
बस हो ही गया, थोड़ी और। डन। अब अगला स्टेप, थोड़ा गर्म पानी डालेंगे, बस इतना कि ये कवर हो जाए। बढ़िया। अब क्लियर फोन केस की बारी। मैं इसे डिश में रख दूंगा। ये भी अच्छे से मिल जाना चाहिए। बस इसे अब कुछ मिनट के लिए ठंडा करने के लिए रखते हैं। टाइम खत्म हुआ। अब इसका कलर केस पर आ गया। और अब इस पर आखिर में स्टिकर्स लगाएंगे और एक बर्थडे बो। उसे बहुत पसंद आएगा। हे, हैप्पी बर्थडे। मैं भूला नहीं। तुम ये मेरे लिए लाई हो, कितना अच्छा है। मैं इसे अभी लगा लेती हूँ। ओह, कितना प्यारा है, मुझे बहुत पसंद आया। बाल बाल बचा। नहीं, ये नहीं चलेगा। ये क्या, निकलो यहाँ से। कैसे हो? इसका कोई काम नहीं, मेरे पास पहनने के लिए कुछ नहीं है। मुझे पता है क्या करना है। ये कैसा है? मेरे पास बैलरीना कॉस्ट्यूम नहीं है। हाँ, पर मेरे पास चूल है। हाँ, हम डार्क ब्लू से शुरू करेंगे। बहुत सारे लेयर्स बनाएंगे। अब हमें एक इलास्टिक चाहिए। कोई सिलने वाली मशीन नहीं चाहिए। हम बस इसे इलास्टिक पर बांध देंगे। बढ़िया। अब बाकी के कलर्स भी। ये कलर्स का कितना प्यारा रेनबो है। मैं दुनिया की सबसे सुंदर यूनिकॉर्न लग रही हूँ। वाह, ये तो बहुत अच्छा बन गया।
Goodbye.
Party में मजे करना। मेरी नोटबुक कहाँ है? ओह, ड्राइंग अच्छी है जेक। <gasps> नहीं, मेरी नोटबुक। जेक, तुमने उसके ऊपर चाय गिरा दी। मुझे माफ कर दो, मुझे नहीं पता था ये यहाँ है। वो मेरी फेवरेट थी। अरे नहीं, मुझे बुरा लग रहा है। हे, मैं इसे ठीक कर सकता हूँ। ये ग्लिटर और फोम पेपर सच में काम आएंगे। मुझे बस सिजर्स चाहिए और मुझे सारी फोम शेप्स चाहिए होंगी। जी हाँ, अब हम नोटबुक के लिए तैयार हैं। एक यूनिकॉर्न बनाते हैं जिसकी रेनबो मेन होगी और स्पार्कली मेन भी अच्छी लगती है, बड़ी बड़ी लैशेस के साथ। लगता है उसको ये बहुत पसंद आएगा। हे, नोटबुक के लिए माफ कर देना। अरे वाह, शानदार! क्या ये सब मेरे लिए है? बहुत बहुत शुक्रिया जेक। फिर बला टली। मेरी सारी पेंसिल्स अच्छे से लगी हैं। और हाँ, ये वाली मेरी फेवरेट है।
हे, कैसी हो? पहले मैं अपना सामान निकाल लेता हूँ। ओह हाँ, ये मेरी पेंसिल को क्या हो गया? अरे नहीं, ये गंदी हो गई। कोई बात नहीं जेड, मैं इसे ठीक कर देती हूँ। नेल पॉलिश? नहीं शुक्रिया। <laughs> ये तुम्हारे नेल्स के लिए नहीं है। ओह, मेरी पेंसिल के लिए। जी हाँ, तो हमारे पास पानी से भरी एक डिश है। अब हम इसमें पॉलिश डालेंगे। ये पानी में कितना बढ़िया पैटर्न बनाती है। हमें और कलर्स भी डालने चाहिए। अब मैं इसमें अपनी पेंसिल डालूंगा और अब इसके ऊपर पॉलिश लग जाएगी। लाजवाब, कितना कलरफुल है।
Wow.
क्या बढ़िया चीज बन गई। जेक, ये तो शानदार है। शेयर करने के लिए शुक्रिया। मेरे आसपास हर चीज बिल्कुल बेरंग है। हाँ, ये काउच कुशन में क्या हो रहा है? वो, ये तो एक पॉपेट है और वो भी रेनबो के कलर्स का। बहुत सुंदर है और मजेदार भी। वो, अब कुछ और हो रहा है। हे भगवान, निकलो यहाँ से। ये क्या, यहाँ हो क्या रहा है? शायद मैं सपना देख रही हूँ। चुटी काट कर देखती हूँ। ओह हेलो, हाय। हे भगवान, तुम्हारे बाल तो बहुत खूबसूरत हैं, पर मेरे अच्छे नहीं हैं। खैर, उदास मत हो, हम तुम्हारी जिंदगी में भी रंग लाएंगे और पहले तुम्हारे बालों से शुरू करते हैं। ओह, मुझे नहीं पता। भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। पहले तुम्हें इस पिंक कलर से सुंदर बनाएंगे। थोड़ा यहाँ पर येलो और ग्रीन भी। लो, हो गया। बताओ कैसा लगा? अब मेरे बालों में स्ट्रिक्स हैं। अरे वाह, पहले से अब काफी बेहतर लग रहा है। ओह, अब ये पूरा नहीं हुआ। ये देखो, बस थोड़ी सी ग्लिटर का जादू। वो, इसमें से चीजें भी निकलती हैं। हाँ बिल्कुल। अब हम तुम्हारे बालों में भी थोड़ी स्पार्कल डालेंगे। इस तरह के स्टार्स अच्छे लगेंगे और बाकी कलर्स पर इस तरह के जेम्स। ओह, ये एम्बर कलर ट्रायंगल्स बहुत सुंदर लग रहे हैं। अब तुम चमक रही हो। इस तरह ये जेमस्टोन्स तुम्हारे बालों पर बहुत प्यारे लग रहे हैं। वाह, अब मुझे बहुत बेहतर लग रहा है। अब मैं बिल्कुल उदास नहीं हूँ। हाँ, सुनकर अच्छा लगा। ओह, पर मेरे कपड़े, ये तो अभी भी बहुत ही बोरिंग है। अच्छा, तो मैं उसका भी कुछ कर सकती हूँ। वो, ये क्या हो रहा है? घबराओ मत, ये यूनिकॉर्न मैजिक का हिस्सा है। बस ऐसे ही रहो।
हे भगवान, मेरे कपड़े बदल गए और ये करना मुश्किल भी नहीं था। पहले एक ब्लैंक टी शर्ट लेंगे और थोड़ा प्लास्टिक। आपको इसे बटरफ्लाई के शेप में काटना होगा और पेंट रोलर पर पेंट के अलग अलग कलर्स लगा दें। जो भी कलर चाहे वो लगा सकते हैं, पर रेनबो बनाना हमेशा मजेदार लगता है। अब हम शर्ट को पेंट करेंगे। बस कटआउट सेक्शन के बीच में हम इस तरह पेंट लगाएंगे। हो गया। अब प्लास्टिक को हटा देंगे और ये कमाल का लग रहा है ना। वाह यूनिकॉर्न, तुमने तो इसे बहुत आसानी से बना दिया। बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे इन कलर्स के साथ बहुत अच्छा लग रहा है। ओह, पर तुम्हारी दीवारें तो बहुत बोरिंग है, मुझे इसका भी कुछ करना होगा। अब इस जगह से निपटते हैं। हमें यहाँ जादू करने की भी जरूरत नहीं है। बस टेप को बिल्कुल सीधा चिपकाना है और इन दोनों के बीच में छोटे छोटे पीसेस भी लगाएंगे। ये एक ब्रिक पैटर्न जैसा लगना चाहिए और लगता है लग भी रहा है। यूनिकॉर्न देखो, ओह कितना प्यारा है। मुझे नहीं पता था ये ऐसा दिखेगा। बहुत प्यारा है। पर अब हम अपना पेंट रोलर दोबारा इस्तेमाल करेंगे। अलग अलग कलर्स की बड़ी बड़ी स्ट्राइप्स बनाएंगे। मुझे पेंटिंग बहुत पसंद है, करने में मजा आता है। अब ये लास्ट स्ट्राइप है, हम कोने तक पहुंच गए हैं। इसे कहते हैं एक रेनबो वॉल। और जब ये सूख जाए तो हम इस तरह टेप निकाल सकते हैं।
टेप को उतारने में मजा आ रहा है। इसकी आवाज कितनी अच्छी है।
हो गया, छोटे वाले पीसेस निकल गए हैं। कितना कूल है। अब हम बाकी की टेप भी निकाल देंगे। उतारो उतारो। देखो एवा, मैं एक ही बार में दो उतार रही हूँ। हो गया। अरे वाह, जैसा सोचा था ये तो उससे भी बेहतर है। एक खूबसूरत रेनबो ब्रिक वॉल। एवा, तुम्हें कैसी लगी? हाँ, बहुत अच्छी है, शानदार। ओह, पर ये सोफा बोरिंग है। अगर हम इसे, शायद मैं, रुको, मैं जानती हूँ क्या करना है। एक्सक्यूज मी एवा डार्लिंग, मुझे अभी के लिए हटानी होगी। ओह, तुमने ये कैसे किया? और काउच कहाँ चला गया? <laughs> मैंने यूनिकॉर्न मैजिक इस्तेमाल किया है ना। अब जरा ये मुझे दो, मुझे बलून इस्तेमाल करना है। इसे बैग में डालेंगे। पर तुम मुझसे क्या चाहती हो? ओह, बहुत आसान है। जरा ये बलून्स फुला दो। ओह हाँ, मैं ये कर सकती हूँ। बहुत अच्छा कर रही हो, फुलाती जाओ और मैं इसमें लगाती जाऊंगी। हमें थोड़े बलून्स तो चाहिए ही होंगे। इतने सारे बलून्स, तुम बहुत अच्छा कर रही हो। और बस अब हमें ये येलो वाला चाहिए। हाँ, बस अब इसे बंद कर देते हैं और जरा सा यहाँ से खोल देंगे ताकि इसके ऊपर वैक्यूम होस फिट हो जाए। देखो, ये इसमें से सारी हवा निकाल रहा है। अब ये हो चुका है तो हम कैप बंद कर देंगे। एवा देखो, अब मैं इसे बाकी बलून बैग्स के साथ रख देती हूँ और तुम्हारे पास कलरफुल बलून्स का एक नया काउच आ गया। वाह, मैं इसके ऊपर बैठ सकती हूँ? बिल्कुल, मैं भी आती हूँ। वाह, कितना कॉम्फी है और बाउंसी भी, मुझे पसंद आया। रुको, पता है हमें यहाँ पर लाइट्स चाहिए।
इस ड्रेसर को हटाना होगा। चलो भी। <laughs> ये इतना भारी क्यों है?
ठीक है, बहुत हुआ, हमें पूरी मेहनत करनी होगी।
एवा, मैं ये यूनिकॉर्न मैजिक से हटा देती हूँ।
वो शुक्रिया। अब इस कर्टन को यहाँ से हटाते हैं। बस बस थोड़ा सा और।
एवा, तुम बहुत प्यारी हो। लाओ मैं मदद कर दूँ।
ओह शुक्रिया।
मैं उलझ गई थी। तो हम कुछ ऐसा क्यों नहीं करते कि ये दोबारा हो ही ना? क्यों ना हम ऊन से शुरू करें। इस तरह मैं ऊन को अपने हाथ पर लपेटूंगी। हो गया। जब इतना हो जाए तो इसे फिंगर से निकाल लेंगे। अब बीच में थोड़ी और ऊन लपेटेंगे, बांध देंगे और एक कैंची लेंगे और कोनों को इस तरह काट देंगे। हर एक कटना चाहिए और इसकी एक पूंछ छोड़ देंगे। परफेक्ट। हमने ऊन से प्यारी सी पफ बॉल बनाई है। हमने जो बाकी कलर्स के बनाए हैं इसे उनके साथ रख देंगे। जो हमने धागा छोड़ा था उसके साथ ही इसे बांध देंगे। फालतू का हिस्सा काट देंगे। अब ये इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। तो चलो, मैंने तुम्हारी विंडो के लिए नए कर्टन्स बनाए हैं। प्यारे है ना? तुम्हें इन्हें देखकर अच्छा नहीं लगा? हर किसी का कलर और साइज अलग अलग है। धूप में ये बहुत प्यारे लगते हैं और इससे ये जगह और बढ़िया बन गई। मुझे पसंद आया यूनिकॉर्न। तारीफ करने के लिए शुक्रिया एवा। ओह, लगता है यहाँ पर भी काम करने की जरूरत है, पर हमें यहाँ और कलरफुल बॉल्स काम आएंगी। यहाँ पर मुझे अपनी हॉट ग्लू की जरूरत पड़ेगी। बस बॉल पर थोड़ी ग्लू लगाकर इसे स्टूल पर चिपका देंगे। बाकियों के साथ भी ऐसा ही करेंगे। एक रेनबो पैटर्न बनाएंगे। तड़ा! एवा देखो, मैंने तुम्हारे लिए स्टूल बनाया, तो तुम्हें फर्श पर बैठने की जरूरत नहीं है। वाह, कितना आरामदायक है। शुक्रिया यूनिकॉर्न। और मैंने तुम्हारे लिए ये पिक्चर बनाई, तुमने मेरे लिए बनाई। बहुत बहुत शुक्रिया। लगता है तुम्हें इसे यहाँ पर दीवार पर टांगना चाहिए या फिर यहाँ पर। एक सेकंड रुको, मुझे एक आइडिया आया है। पहले एक ब्लैंक कैनवस लेंगे और थोड़ी हॉट ग्लू। इस तरह की टेढ़ी मेढ़ी लाइन बनाएंगे। अब इसके ऊपर ऊन लगाएंगे और फिर अलग अलग कलर्स की और ऊन लगाते जाएंगे, क्योंकि आपको पता ही है हम अभी भी रेनबो ही बनाने वाले हैं। कैनवस के बिल्कुल आखिर तक इसे लगाते जाएंगे। बस ये ऊन का आखिरी हिस्सा है और कैनवस पूरा हुआ और हम इसे अपनी बाकी आर्टवर्क्स के साथ लगा देंगे। वाह यूनिकॉर्न, ऐसा लग रहा है मैं म्यूजियम में हूँ। यहाँ पर कितने सारे आर्ट हैं, मुझे देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ, मुझे खुशी हुई। हमने इस जगह पर हर चीज रेनबो वाली कर दी, चाहे वो रेनबो वॉल हो या फिर ये काउच। और हाँ, आर्ट वॉल और विंडो कर्टन को हम कैसे भूल सकते हैं। बस एक दीवार खाली बची है। ओह, हम इसे ऐसे नहीं छोड़ सकते। हमें यूनिकॉर्न मैजिक करना होगा। एक बहुत जबरदस्त मंत्र। बस थोड़ी और शक्ति और ये देखो।
यही है। ओह, उप्स, वो इससे काफी बड़ा होना चाहिए था। कोई बात नहीं, हम कुछ कर सकते हैं। हमें और शक्ति चाहिए होगी। हाँ हाँ ठीक है, जैसा तुम कहो। ये रहा मेरा बाकी का जादू। ओह, एक कैसल प्ले हाउस। मुझे हमेशा से ऐसा कुछ चाहिए था। हाँ, अब ये पूरा नहीं हुआ। थोड़ी शांति रखो प्लीज। लगता है हमें इस मंत्र में कुछ और भी जोड़ना होगा। बस थोड़ी सी और शक्ति चाहिए। अरे वाह, आ गया। मैं कब से यही तो मांग रही थी। चलो जाओ अंदर। अरे वाह, तुमने मेरे लिए ये कैसल बनाया और ये तो मेरे साइज का है। हाय एवा, तुम्हारा कैसल कैसा है? बढ़िया, चलो वापस आ जाओ।
मैं वापस आ गई।
और मुझे मेरा कैसल बहुत पसंद आया। हाँ, हमने तुम्हारे रूम को रेनबो मेकओवर दे ही दिया।
हाँ बिल्कुल, पहले तो ये बिल्कुल बेरंग था और बहुत उदास।
खैर, मुझे तुम्हारी मदद कर कर खुशी मिली एवा, पर अभी एक और चीज बाकी है। बस ऐसे ही रहना। अरे वाह, मेरा भी हॉर्न होगा। मैं भी यूनिकॉर्न बन रही हूँ। हाँ, अब तुम बिल्कुल मेरी तरह यूनिकॉर्न हो। मेरा तो सपना पूरा हो गया। हम अब हमेशा के लिए यूनिकॉर्न सिस्टर्स हैं।
मैं अपना यूनिकॉर्न मैजिक इस्तेमाल करके देखूं?
ओह, जरा इसे देखो एवा, ये तुम्हारा पहला यूनिकॉर्न रेनबो है। वाह, हाँ, और मैं ये तुम्हारे बिना नहीं कर पाती। और मेरा यहाँ काम पूरा हुआ।
ये मेरी जिंदगी का सबसे अच्छा दिन था। ओह, वो चली गई, पर मैं उसे कभी नहीं भूलूंगी।
बाय। अब क्या? हाँ, क्रिएटिव होने का समय है दोस्तों। ये रहा तुम्हारा पहला चैलेंज, एक पानी की बूंद। ओह हाँ, मजे करो। रुको, मैं जानती हूँ क्या करना है, पर हमें इसकी शुरुआत अच्छे से करनी होगी। यहाँ मेरी इंस्पिरेशन पानी की बूंद ही है। मैं इस शेप से क्या बना सकती हूँ? ओह, जरा ये पॉ प्रिंट तो देखो। हाँ, ये हुई ना बात। मुझे बस एक बढ़िया सी आउटलाइन बनानी है। इससे ये एकदम बोल्ड हो जाएगी, बिल्कुल मेरी पर्सनालिटी की तरह। हाँ, अब अगले स्टेप की बारी, जो है शेडिंग। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा व्हाइट कलर देते ही इसमें जान आ जाएगी। देखा मैंने क्या कहा? हमने इसे बना लिया है। देखो, ये गीले लग रहे हैं। वाह, बहुत बढ़िया। शुक्रिया। <laughs> ये सच में गीले लग रहे हैं। और इससे मुझे याद आया, <laughs> मैं इसमें माहिर हूँ। वो देख लेते हैं। अभी तुमने मेरा देखा कहाँ है? इतना क्या सीक्रेट हो गया? ठीक है, तुम तैयार हो? हाँ। कूल। देखो ये गीले लग रहे हैं। जरा रुको, मैं छू कर देखती हूँ। हे, तुमने ये कैसे किया? ये तो चिपक गए हैं। ओह नहीं, तुम बुद्धू बन गई। <laughs> बस ये परमानेंट ना हो। लो, तो कौन जीता? हे भगवान, जरा मेरा मास्टरपीस देखो। वाह, शानदार। और तुमने क्या बनाया? टडा, देखो। ओह, ये दिलचस्प है। दिलचस्प, ये लेग से जीतती है। ओह, माफ करना लियो, पर मुझे कोई दुख नहीं। <laughs> अगला क्या है? मुझे उम्मीद थी तुम पूछने ही वाले होगे। मैथ। ओह नहीं, ये बुरा नहीं है, है ये आर्ट ही। समझे? कूल। फिर? हाँ, चलो आगे बढ़ो। हाँ, मुझे नंबर 5 मिला। मुझे 12 मिला। 5 से तो काफी बड़ा। <laughs> ओह, तो तुम्हें ये मजाक लग रहा है। रोर! नहीं, प्लीज। तो यहाँ से निकल लो। कितना रोड है। एक मिनट रुको, मेरा डायनासोर। मैं जानता हूँ क्या ड्रॉ करना है, बस नंबर 5 चाहिए। हाँ, मतलब ये पहले नंबर 5 था, अब ये मेरा मॉन्स्टर फ्रेंड है। अब नंबर नजर भी नहीं आ रहा। और इसके छोटे पैर तो देखो। अब इसके डरावने चॉपर्स, जिससे ग्रोल कर पाए। इस पर कलर भी करना होगा और ग्रीन परफेक्ट रहेगा। वाह, बढ़िया लग रहे हो दोस्त। मैंने इस 5 नंबर में जान डाल दी। देखो, मेरे पास मत आओ, मैं तुम्हें काट डालूंगी। लो, अभी भी ठीक नहीं है। मैं समझ गई, इस नंबर 12 को कमाल की चीज में बदल देंगे। अभी समझ में आने लगेगा। बस ध्यान से कुछ लाइंस बनानी है और इससे कुछ अलग निकल आएगा। पता चला कि ये क्या है। मैं एक क्लू देती हूँ। इसे भी गुर्राना पसंद है। एक छोटा सा लायन, और इसके बाल ब्राइट रेड होंगे, फायरी, और इसकी बॉडी येलो होगी।
और अब इसकी लातों में करेंगे। हो गया। डर कर रहना, मैं तुम्हें खा जाऊंगा। ये छोटा सा, ये डरावना भी नहीं है। वो जो भी हो, तो विजेता कौन है? हाँ, दोनों ही बढ़िया हैं। ये लायन। हाँ, मैंने कर दिखाया। और डायनासोर भी। हम दोनों जीत गए। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगले चैलेंज के लिए तैयार हो? सोचना शुरू कर दो और अपने ब्रशेस तैयार रखो। ओह, हम बिल्कुल तैयार हैं। खैर, मैं तो हूँ। हमें बहुत ध्यान से रहना होगा। कोनों से थोड़ा मुश्किल है। और इसके लिप्स, ये बढ़िया बनेगा। मैं ऐसी चीजें अच्छे से बना लेता हूँ। वाह, अब पता चल रहा है कि ये क्या है। बहुत खूबसूरत। वाह, कितना फ्लेक्सिबल है, जैसे विंडमिल हो। ओह वाह, तुम्हें कैसा लगा? ये तो एकदम कमाल कर दिया। मुझे विश्वास नहीं हो रहा। हाँ, क्या इसने अभी पलकें झपकाई? बढ़िया है ना? एक मिनट रुको, यहाँ हो क्या रहा है? क्या ये? नहीं, ये ऑप्टिकल इल्यूजन है। मुझसे झूठ मत बोलो। नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रहा। ये एक चैलेंज है, मैं जानता हूँ। वो कमाल था। कमाल क्या शानदार। हेलो, क्या कोई है? ये हो। मुझे उन्हें उठाना होगा। ओह डियर, मेरी आंख लग गई थी। ये तो होना ही था। ठीक है, अब बार्बी डॉल की बारी। तुम तैयार हो? चलो। बार्बी, मुझे बार्बी बहुत पसंद है। क्या? मैं बार्बी के साथ थोड़ी ना खेलता हूँ। चलो ठीक है, जो भी हो। तुम्हें स्नैक चाहिए? मेरे पास एक आइडिया है। वो क्या ड्रॉ कर रहा है? हो गया। नहीं, ये आर्टिस्ट के लिए बहुत बुरा है। ओह, यहाँ पर एक और है। क्या? याइक्स, ये भी नहीं। एक स्पैचुला, ग्लू। ये काम आ सकता है। रुको, मैं ये इस्तेमाल कर सकता हूँ। ओह हाँ, पर पहले ग्लू की बारी। और मैं बालों से शुरू करूंगा। मेरी बार्बी के बहुत सारे बाल हैं। हमने ग्लू लगा दी है। अब इसके ऊपर ऑर्गेनो डालेंगे।
टडा! बाल बन गए। इसमें थोड़ी शाइन होनी चाहिए और शाइन के लिए गोल्ड से बेहतर क्या होगा? ये हुई ना बात। तो कैसा लगा? मुझे तो लगता है ये जीत गई। वाह! रुको, मेरे हाथ गंदे हो गए, पर ये अच्छी चीज है। पहले सीन सेट कर देते हैं। हमें बहुत सारे कलर्स चाहिए। उप्स, अब इसमें पानी डालेंगे और अब जादू होते हुए देखना। वाह, आपने देखा? जल्दी बारबी आ जाओ। ऐसा लगेगा वो सैलून से होकर आई है, पर इनमें मिठास है। पता है ना मैं क्या कह रही हूँ? वाह, मैं जानती हूँ ये कितना अच्छा है। हेलो रेनबो हेयर, खूबसूरत है ना? कितने रंगीन है। मुझे तो पसंद आए। तो कौन सा बेहतर है? मेरा? हाँ, वाह, बाल तो लाजवाब है। और मेरा? रेनबो के सारे रंग इसी में है, सारे के सारे इसके बालों में। वाह, और मैं चुनूंगा लेक्सी को। तुम जीत गई। वाह, हमने कर दिखाया। अरे यार, है तो अच्छा ही। जल्दी करो, उम्मीद है तुम्हें पसंद आए। वो ठीक है, हाँ मैं तैयार हूँ। वाह, ये तो एक रेनबो है, शानदार। कितना सुंदर रंग है। मैं इससे शुरू करूंगी। बस बड़े ब्रश को पहले पेंट करना है और अब ब्लू वाला और ग्रीन और येलो भी, और अब लाइट ब्लू की बारी। मैं इस पेंट ब्रश के ऊपर सारे रेनबो के कलर्स कर रही हूँ। अब पेंट करने की बारी है। हाँ, ये काम कर रहा है। इन रेनबो कलर्स को तो देखो, परफेक्ट। मेरा काम पूरा हुआ। मुझे रेनबोज बहुत पसंद है। इन रेनबोज को बनाना इतना मुश्किल क्यों है? कितने कलर्स करने पड़ते हैं। तुमने पूरा भी कर लिया। जो भी है, वो अपने आप को बहुत महान बनते हैं। यही तो सीक्रेट है। ये मुझे दो। हे, क्या है? ये मेरा है। अपना खुद का लेकर आओ। मेरा पेंट ब्रश चुराना बंद करो चोर। ओह नहीं, ये तो बहुत ऊंचा गया। ये क्या हो रहा है? ये तो कोई जादू है। वाह, ये तो खूबसूरत डिस्को बॉल है। जरा इस स्पार्कल को तो देखो। चलो डांस करें। वाह, रेनबो हग्स मजेदार होते हैं। ये दो यूनिकॉर्न आज एक बंधन में बंधने वाले हैं। I love you. हे भगवान, ये दोनों कितने प्यारे हैं। अगर कोई परेशानी ना हो तो एक दूसरे को रिंग पहनाइए। रिंग, हाँ। हे भगवान, वो कहाँ है? मैंने पक्का वो अपनी पॉकेट में ही रखा था। है, एक इमरजेंसी है, मेरे पास रिंग नहीं है। यहाँ क्या हो रहा है? हे भगवान, उसके पास रिंग नहीं है। जरा रुको, मैं कुछ करती हूँ।
<laughs> मेरी ड्रीम वेडिंग खराब हो गई। मुझे कुछ तो करना होगा। मेरा नेकलेस, बस एक सेकंड दो। ये रहे बीड्स और ये रहा मेरा हेयर स्ट्रेटनर। पहले हॉट टोंग के ऊपर हम थोड़ा वैक्स पेपर रखेंगे। बढ़िया, अब इसे लाइन में लगा देंगे और बीड्स को स्क्वीज करेंगे। ये देखो, बीड्स इस हीट से पिघलना शुरू हो गए हैं। देखो, ये पिघल गए और बिल्कुल फ्लैट हैं। अब हम इन्हें रिंग्स में रोल कर सकते हैं। कितने अच्छे लग रहे हैं ना। अब मैं इसे अपनी उंगलियों में पहन लेती हूँ। ये देखो, कितना अच्छा लग रहा है। सारे एकदम फिट आ गए। मैं एक जीनियस हूँ। चलो इनकी शादी को बचाएं। ये लो, हाँ मिल गया। वाह, एक रेनबो रिंग, शानदार। ठीक है, अब मैं इस रिंग के साथ तैयार हूँ। लो, मैं तुम्हें ये पहना दूँ। मैंने कहा था ना, मैं तुम्हें निराश नहीं करूँगा। अब तुम शादीशुदा हो। वाह, वेडिंग रिसेप्शन, ये डीजे तो कमाल का है। आह, कितना खूबसूरत दिन है। इतनी अच्छी धूप है। आज का दिन बहुत अच्छा होगा, मैं बता रही हूँ। <laughs> वो बढ़िया, पॉपकॉर्न की पूरी बकेट। खुशबू बहुत अच्छी है, जल्दी करो। आह, कितना बकवास मौसम है, सबसे बुरा। आज का दिन बहुत बुरा जा रहा है। मेरा पूरा मूड खराब हो गया। वो अरे शांत हो जाओ, तुमने मेरे पॉपकॉर्न गिरा दिए। लो ये ले लो। वाह, तो ठीक है। मैं क्या करूं? समझ गई, मैं अपनी डॉक्टर स्किल से तुम्हें चेक करती हूँ। ये कैसा मजाक है? तुम कोई असली डॉक्टर नहीं हो, तुम मेरी मदद कैसे कर सकती हो? मुझे बुरा लग रहा है। ओह, तुम्हारा दिल तो बहुत उदास है। बुरा हुआ, मुझे तुम्हें खुश करना होगा। वो खुश हो जाओ। तो यहाँ पर क्या है? ओह, कैंडी। एक सेकंड रुको, मेरे पास एक बढ़िया प्लान है। मुझे पॉपकॉर्न कर्नल से शुरू करना होगा। इतने काफी है। और अब कैंडीज भी डालेंगे। हाँ ठीक है, अब इस पर एक ढक्कन और थोड़ी हीट। ओह, कैंडी पिघल रही है और कर्नल्स पॉप कर रहे हैं। ठीक है, अब इसे देखते हैं। ये हुई ना फैंसी पॉपकॉर्न, इससे तो कोई भी खुश हो जाएगा। हे देखो, मैंने तुम्हारे लिए खास पॉपकॉर्न बनाए। ये क्या है? तुमने ये कैसे किया? इसकी खुशबू तो बहुत अच्छी है। ठीक है, पहले एक पीस को ट्राई करती हूँ। अरे वाह वाह वाह, ऐसा लग रहा है मैंने रेनबो ही खा लिया। अब मेरा दिल बहुत खुश है। <laughs> फिर मैं जानती थी ये काम करेगा। मैं इसके लिए बहुत खुश हूँ। हे भगवान, मैं इस डांस कंपटीशन के लिए बहुत नर्वस हूँ। है, टाइम निकलता जा रहा है। अगला आ जाओ, तुम ये कर सकती हो, मैं जानती हूँ। Good luck. ठीक है, मैं तैयार हूँ, हम ये कर दिखाएंगे। जी हाँ, मैं डांस कर रही हूँ, ना मैं रुकी और कोई भी गलती नहीं। वो ठीक है, काफी अच्छा कर रही है। हाँ, मैंने कर दिखाया। ओह, उम्मीद है आपको पसंद आया हो। ठीक है, तुमने अच्छा काम किया, तुम फाइनल्स में आ चुकी हो। हाँ, विश्वास नहीं होता, मैंने कर दिखाया। तुमने कर दिखाया, मैं जानती थी तुम कर दोगी। शुक्रिया। ठीक है, तो चलो।
go go go, तुम कर सकती हो। ठीक है, तो जरा ये वाली मूव देखो और ये वाली। हाँ, खत्म हुआ और टडा! ओह वाह, बिल्कुल अच्छा नहीं था। हाँ, निकलो यहाँ से। वो अच्छा नहीं कर पाई। ओह नहीं। हे हे रो मत, तुमने अच्छा किया। हाँ, मैं बहुत बुरी डांसर हूँ। नहीं, ये सब बोलना बंद करो, हम दोबारा ट्राई करेंगे। मैं जरा तुम्हें एक मेकओवर दे दूँ। हे, तो चलो अब काफी बेहतर है। पर तुमने तो मुझे अपनी तरह कपड़े पहना दिए। हाँ, ठीक कह रही हो। तुम्हें एक और चीज की जरूरत है, हमें तुम्हारे बालों को ठीक करना होगा। ओह, मैं समझ गई। हाँ ठीक है, चलो करो। पहले इस ब्लू चौक से शुरू करेंगे। मैंने इसके कोने को गीला कर दिया है। अब हम इसे तुम्हारे बालों पर लगाएंगे। वाह, ये तो सच में अच्छा लग रहा है। तुम कमाल हो, कितना कूल है। किसे पता था इतनी आसानी से रेनबो हेयर बन जाएंगे। ठीक है, मैं अपनी नई लुक के साथ एक और बार ट्राई करना चाहूंगी। ओह वाह, कितना अच्छा डांस कर रही है। मुझे उसकी लुक भी पसंद आई। ठीक है, तुम अगले राउंड में जा रही हो। हाँ, मैं बहुत खुश हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। हे भगवान, जरा वहाँ देखो, वो आ गया। वो यहीं देख रहा है। हाय। ओह, उसने मेरी तरफ देखा भी नहीं। वो यहाँ देख रही है। नहीं, बढ़िया। खैर, मेरे पास एक आइडिया है। हे, इधर आओ, मेरा प्लान तो सुनो। ओह वाह, ठीक है। हाँ चलो ये करें, मैं भी करूँगी। ठीक है, तो हम यहाँ से शुरुआत करेंगे। हमें एक प्लास्टिक हार्ट मोल्ड की जरूरत है और इसके अंदर रेड कलर फिल करेंगे। और अब रेड के ऊपर थोड़ा पिंक कलर डालेंगे। ये अच्छा दिख रहा है। तो अब मैं इस पर येलो डालूंगी और अब दोबारा लाइट पिंक। अब इसके ऊपर हम ब्लू कलर करेंगे। मुझे बहुत पसंद आ रहा है। एक लाइट लेयर और फिर एमराल्ड ग्रीन। ठीक है, अब ये मोल्ड पूरा भर गया है। अब इसे सेट होने देते हैं। ठीक है, अब एक प्लेट की जरूरत है और इसे पलट देंगे। अब इसे मोल्ड से बाहर निकाल लेते हैं। इन लेयर्स को तो देखो, ये बहुत खूबसूरत है। ठीक है, मेरे पास हार्ट है। मैं बहुत नर्वस हूँ, पर ट्राई करने का समय है। ठीक है, आज मुझे कहना ही होगा। मैं बहुत नर्वस हूँ। नहीं, दूर नहीं भागना। हे, मैंने ये तुम्हारे लिए बनाया। अरे वाह, तुमने भी एक हार्ट बनाया। ये कैसे हो सकता है? मैं बहुत खुश हूँ। अब वो दोनों साथ हैं। हे, कैसे हो? हे, तुम्हारे बालों को देखो। तुमने जो भी किया मुझे बहुत पसंद आया। हाँ, ये क्या कर रही है? हे, देखो, मेरे पास नया स्केटबोर्ड है। ये क्या बात हुई? अब वो मेरे बजाय उस पर ध्यान दे रहा है। चलो इस पर यूनिकॉर्न मैजिक करें।
हाँ शुक्रिया। हाँ मैंने इसे सजाया। वो मेरे बोर्ड को क्या हो गया? हाँ ये काम किया। अब वो इससे इतना खुश नहीं है। ओह ये इसने किया। तुम मुझे चैलेंज कर रही हो, मैं इसे दिखाती हूँ। अब मैं अपने बोर्ड को पहले से भी ज्यादा अच्छा सजाऊंगी। पहले रेड से शुरू करेंगे, पर सिर्फ यही कलर ही नहीं रहेगा। हाँ कितना अच्छा लग रहा है। अब मुझे कुछ और भी चाहिए। थोड़ी शेविंग क्रीम। ये बहुत अच्छा बनने वाला है। हाँ बढ़िया है। अब ब्लैक स्प्रे पेंट की बारी। अब इस पूरे बोर्ड को ब्लैक कलर से ढक देंगे। ठीक है, अब शेविंग क्रीम को हटा देंगे। ये पानी से निकलता जा रहा है। लो एकदम साफ हो गया। मेरा बोर्ड पूरा हुआ। हे, अब मेरा बोर्ड देखो। अरे वाह, तुमने ये कैसे किया? बाय। ये बोर्ड बहुत कूल है, तुम्हें मुझे ये सिखाना होगा। यो, वो देखो। हे, क्या ये एली है? वो पॉपेट से बनी आउटफिट कहाँ से ले आई? तुम्हें पसंद आई? ये बहुत अनोखी है। आप इसके साथ और क्या क्या कर सकते हैं, जानने के लिए देखते रहें। ओह हाँ, वैसा ही बन रहा है। हो गया। मैंने बहुत गंद मचा दिया। मैं इसे कहाँ रखूं? यहाँ जगह नहीं है। यहाँ रख देता हूँ, बस ये परमानेंट ना हो। ओह कितना सुंदर है और कितनी बढ़िया डिटेल है। लेकिन इसमें और कलर होना चाहिए था। हाँ इसी तरह। क्या तुम उस चेयर पर बैठ गए? चेयर और किसके लिए होती है बेवकूफ? ओह नहीं, ये यहाँ क्या कर रहा है? मेरी स्कर्ट नई है। ओह मुझे उसे वार्न करना चाहिए था। और अब मुझे एक नई पैलेट चाहिए। रुको, वो देखो, ये काम आएगा। परेशानी हल हो गई।
ये कितना जबरदस्त है मैट। मेरा पॉपर हर चीज अपनी जगह पर रखता है। देखो, हो गया। मुझे जल्दी जाना चाहिए ताकि मैं मूवी देख पाऊँ। इस साबुन की खुशबू अच्छी है, पर ये बहुत स्लिपरी है। चलो भी टिके रहो। इसे देखो तो जरा। शेल्फ, मेरी गलती है। ये कहाँ जा रहा है? क्या ये साबुन है? ये क्या था? ओह, ये क्या है? ये बाथरूम से आया है। तुम्हारी परेशानी क्या है अली? मेरी गलती है। बहुत बहुत शुक्रिया। रुको, मुझे पता है क्या करना है। शुक्रिया। हे, भरोसा रखो। पहले सारे सर्कल्स को पुश कर दे। जब ये हो जाए तो साबुन को पिघला लें। अब इसे पॉकेट में डाल दें। सारे अलग अलग सेक्शंस में डालें और कुछ समय में ये सख्त हो जाएगा। अब हमारे पास ये बन गया। कूल है ना? Matt, catch. ये तुमने क्या किया? मैंने साबुन में ग्रिप बना दी। अब ये मेरे हाथ से फिसलेगा नहीं। मैं दिखाती हूँ। मुझे पसंद आया। आह, सबसे पहली चीज, ये इतना गंदा कैसे हो गया? और आधे बटन्स तो खराब भी हो गए। अब मैं इसे इस्तेमाल नहीं कर सकती। डॉक्टर, एक और खराब हो गया। हाँ, मुझे बुरा लग रहा है। तुम ये इस्तेमाल क्यों नहीं करती? चीजें थोड़ी और दिलचस्प बनाते हैं। ये डरावना लग रहा है। आपको मेरी मदद करनी होगी। मैं एक चीज कर सकता हूँ। तुम्हें इन्हें पॉप करना है। हम अपने जमाने में ये इस्तेमाल किया करते थे। तुम्हें पसंद आएगा। इसे इस तरह रखो और अपनी मनपसंद रंगों का इस्तेमाल करो और इन डॉट्स को कलर करो। मजेदार लग रहा है ना? हाँ, मुझे भी। तो मैं इसे ट्राई करूँ? पॉप करो। मजा आ गया। कितना स्मूथ ट्रांजिशन था ना। ये थका हुआ लग रहा है और ये गया कचरे में। शुक्रिया डॉक्टर।
मुझे जागना। रिसेस हो गई। मैं खा सकती हूँ। हाँ, बहुत मजेदार है। तुम्हें ये वीडियो देखनी चाहिए। हाँ, ये लड़का बहुत अजीब है। हाँ, वुप्स। मुझे चबाई हुई गम बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं ये हटा लेती हूँ। मैं इसे इससे कैसे हटाऊं? ये काम नहीं आएगा। मेरा पॉपेट, ये बढ़िया है। बस इससे पहले कुछ करना होगा। इस तरह का एक दिल काटें, बुक खोलें और अंदर की तरफ हॉट ग्लू लगाएं। पूरे बॉर्डर पर लगाएं। परफेक्ट। अब पेपर को इसके ऊपर रखें। अब बुक बंद कर दें। और ये आखिरी स्टेप। ध्यान रहे, हार्ट पर बहुत सारी ग्लू होनी चाहिए। अब पॉपेट को ऊपर लगाएं। ये मैट, ये एकदम नई नोटबुक बन गई। मैं इसे पॉप करूं? ये बहुत मजेदार है, शुक्रिया। अब हम स्नैक खाएंगे। पर सामान कहाँ है? यहाँ कुछ है, यहाँ भी कुछ नहीं। बिंगो, ये हुई ना बात। और ये सारा मेरा है। रैपर्स कौन छोड़ता है? बुरा हुआ। यहाँ कितनी गड़बड़ है। कोई भी चीज अपनी जगह पर नहीं है। क्या तुमने हर चीज इधर उधर रखने का ठेका ले रखा है? ओह, और कैंडी नहीं है। हाँ, मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताती हूँ। देखो, अपना पॉकेट रखो। अब होल्स में चीनी डालो। अब थोड़ी फूड कलरिंग। सुंदर लग रहा है ना? करते जाओ। अगला कलर प्लीज। तुम हर रूम में अलग कलर डाल सकते हो। बस ये हो ही गया। अब पहले इसे हीट करेंगे, फिर फ्रीज करेंगे। अब ये सख्त हो गए। होममेड कैंडी, देखो। रुको, इसे पॉप करना सबसे मजेदार हिस्सा है। अब ट्राई करो। शुक्रिया, कितनी मीठी है। अब सफाई करोगे? कर ही दूंगा, करनी भी चाहिए। हाँ जल्दी। हाँ, एक्सक्यूज मी, क्या वो फोन है? मेरी क्लास में बिल्कुल नहीं। अब वो ध्यान भी नहीं दे रहा।
हे, हाँ मुझे पता है फोन नहीं इस्तेमाल कर सकते। मैं गेम जीत रही थी। इसमें कुछ मजा नहीं है। क्या मुझे पढ़ना पड़ेगा? रुको। हाँ, स्नैप स्नैप। हाँ, ये कहाँ से आया? हो ही गया। टाडा! अब मुझे पकड़ कर दिखाओ टीचर। वो नहीं समझेगी। ये बस पॉपेट है, ये तो अलाउड है। देख लेते हैं। मैं हमेशा से ये ट्राई करना चाहता था। कितना सेटिस्फाइंग है। ठीक है बच्चे, मैं जीतने वाली हूँ।
गर्मी के दिन पर ठंडी कोक से बेहतर और कुछ नहीं।
<laughs>
ये क्या गड़बड़ है? इस कप में एक मिनट पहले तक तो छेद नहीं था। एक मिनट रुको,
देखा सकर।
तुम्हें इसका भुगतान करना होगा मैंडी।
हाँ, और मैंने सोचा कि वो गाड़ी कहाँ से आई।
आह, मीठा लगता है।
ये मैं ले लेती हूँ। बहुत अच्छा है।
हे, तुम्हें परेशानी क्या है? ये मेरा तरबूज था।
शायद बहुत धीरे है।
तुम कभी कभी जीना मुश्किल कर देती हो। थोड़ा मजा भी करना चाहिए। इसे आधा काटें। एक चम्मच की मदद से दो छेद बनाएं। फिर उसमें कुछ टूथपिक्स लगाएं। उसे मेरा तरबूज खाना है ना? चलो देखें इसमें उसे चूहे के साथ एक पीस खाने में कैसा लगेगा। इसमें मजा करो नन्हे दोस्त। परफेक्ट, हो गया।
उसने फिर अकेला ऐसे ही छोड़ दिया। बेवकूफ जेक। हाँ, आह, ओह, आह, ओह, ओह, मैं इसका बदला लेकर रहूंगी जेक। आह, हा, हे, देखो मैं क्या लाई। हेलो। हाँ, वो अपना फोन क्यों नहीं उठा रहा? हाँ जी, वो सो रहा है। आह, हे, हेलो, क्या ये व्हिप क्रीम है? चलो थोड़ी सी तुम्हारे हाथ पे दूं, बस थोड़ी सी। <laughs> Tickle tickle. <laughs>
आह, ये क्या चल रहा है? Whipped cream.
Show याद है?
बस मुझे 10 मिनट दो।
<laughs>
पानी देना प्लीज।
तुम्हारे लिए कुछ भी जे, उसे प्यास लगी है। बड़ा वाला पानी का ग्लास देना चाहिए।
एसी चला दो, यहाँ घुटन हो रही है।
हाँ ठीक है।
मुझे सैंडविच बनाकर दोगी? बहुत ठंड हो रही है, एसी बंद कर दो।
कोई मुझ पर हुक्म नहीं चलाता। इससे सबक सिखाती हूँ। हे, इस बार ज्यादा डालूंगी।
हे, मुझे सोडा ला दो।
ओह, तुम्हें मीटिंग में नहीं जाना था क्या?
ओह, शुक्रिया तुम्हारा, तुमने याद दिला दिया। आह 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 आह, मुझे सब हटाने के लिए 5 बार नहाना होगा।
ओह, आह, थोड़ी देर के लिए अपनी आंखों को आराम देती हूँ।
Hello mister pen, perfect. तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है?
<laughs>
लगता है सपने देख रही हो। इसका मतलब है थोड़ा मजाक करने का समय है। गाह, उठो मत।
हाँ।
आह, ये हिलना बंद क्यों नहीं करती? उसका हाथ सीधा है। लगता है जैसे वो मुझे कोई तोहफा दे रही है। रुको, समझ गया। अगर आप खून देखकर उठें तो क्या ही बात है। लगता है ये काम कर जाएगा। ग्लू से जख्म का टेक्सचर बढ़िया हो जाता है। अच्छा लग रहा है। ओह, फ्राइज। वैसे चलो इस नकली जख्म को और बढ़ाया जाए, केचप स्टाइल। हा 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 हा, ये कमाल का होगा। हे हे
आह, ये क्या? मेरा हाथ। आह, देखो मेरे साथ क्या हो गया। जख्मों पर हंसते नहीं है जेक।
हा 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 हा।
रुको जेक। आह, अच्छा अब मैं ठीक हूँ। <laughs> कहना पड़ेगा काफी अच्छा prank था। <laughs> और ये शोल्डर इससे जुड़ेगा। लड़कियों, हंस क्यों रही हो? तुम दोनों दिखाओ तुमने क्या किया। ठीक है, मैंने सन बनाया। जेनिफर, मेरी डरावनी शार्क देखो। मुझे लगा कुछ अच्छा होगा। आओ, असाइनमेंट में ये नहीं करना था। तुम अपने आप को क्रिएटिव समझती हो। मैं तुम्हें कुछ ड्रॉ करने को देती हूँ। ये कैसी जगह है? ड्राइंग चैलेंज में तुम्हारा स्वागत है लड़कियों। इतने पास से कभी यूनिकॉर्न देखा है? हाँ, अब देख लिया। <laughs> यही तुम्हारी इंस्पिरेशन है। मेरा पेन कहाँ गया? अब हम ड्रॉ कैसे करेंगे? कुछ अलग सोचना होगा। मतलब कि आर्ट बॉक्स। चलो इसे पूरा खोलें।
हाँ, ये हुई ना बात। वाह, मैं ये इस्तेमाल कर सकती हूँ। ओह ठीक है, हम हैं तो बेस्टीज ही ना। लो, मैं वाइट से क्या करूँ? ये तो यहाँ दिख भी नहीं रहा, तो मैं क्या करूँ? अरे यार, अब मैं करूँ क्या? मैं मदद करूँ? लो, ये सब कहाँ से आए? मैंने भेजे। अब हम सच में शुरू कर सकते हैं। रुको, मैं समझ गई। मैं एक सुपर सीक्रेट डिजाइन से शुरू करूंगी। आप उसे देख भी नहीं पाएंगे। अभी तो बिल्कुल नहीं। इसके ऊपर पेंट नहीं चलता, तो मैं जितना पेंट करूंगी तो मेरी सीक्रेट ड्राइंग उतनी ही दिखेगी। tada! ये एक यूनिकॉर्न है, देखो। और आप इसके ऊपर जो चाहे वो बना सकते हैं। आप बहुत कुछ बना पाएंगे। सामान नीचे रख दो। तुम्हें पसंद आया? हाँ, लगभग। और एशले का? वाह, ये कैसे हो सकता है? मैंने उसे व्हाइट क्रेयॉन दिया था। ठीक है, तो मेरे प्यारे दोस्तों, अभी तुम्हारी बोलती बंद हो जाएगी जब तुम ये रॉयल ज्वेल्स देखोगे। कितना चमकदार है। अब इसे बनाओ। मेरे पास ये वाला बैग में है। क्राउन बनाना बहुत आसान है। ये तो कोई बंदर भी बना ले। ओह सच में? मैं इसे दिखाती हूँ ये कैसे बनाते हैं। छोटी छोटी डिटेल्स पर ध्यान देना होगा। और अब हम ज्वेल्स बनाएंगे। ये आया रूबी रेड, पर मुझे कुछ असली चीज भी लगानी होगी। शुक्र है मैं इसके बिना कहीं नहीं जाती। ये परफेक्ट है, पर हम इसमें थोड़ी स्पार्कल डालेंगे। गोल्ड स्पार्कल, बिल्कुल। कोई बात नहीं, मेरे पास एक प्लान है। चलो चलिए, पहले तुम। तो ठीक है, तुम्हें कैसा लगा? बहुत सुंदर है, तुम ये पहन सकती हो। तुमने कैसे किया? मुझे बहुत पसंद आया। अब तुम दिखाओ एशली। ये रहा मेरा क्राउन। ये थोड़ा अच्छा नहीं है, पर इससे तुम्हें मदद मिलेगी। पता नहीं ये कैसा सा है।
तुम इसके लिए तैयार हो लड़कियों? इतने बड़े एयरपॉड्स। हे, ये सही नहीं है। तो मुझे इसके साथ ड्रॉ करना होगा। मैं तो ये उठा भी नहीं पा रही। ये बहुत बुरा है, लेकिन मैं तैयार हूँ। ये परफेक्ट है। मुझे थोड़ा सैबोटाज करना होगा, लेकिन अगर मैं कहूँ सोपटाज। अब इसके ऊपर ड्रॉ कर कर दिखाओ। मैं बीच से शुरू करूंगी। अजीब है, इस पेंसिल को क्या हो गया? मुझे नहीं पता। अजीब है। टाइम खत्म हुआ। बस एक मिनट और। मैंने कहा टाइम खत्म हुआ। दिखाओ तुमने क्या बनाया। ठीक है, तुम अपना दिखाओ जेनिफर। ये ठीक है, पर मैंने देखा तुम सोप लाई हो। इसका मतलब तुम डिस्क्वालीफाइड हो। ये तुमने किया? तुमने कैसे कर दिया? तुम बहुत बुरी हो। कम से कम ये साफ है। अब एशले को पॉड्स मिलेंगे। वाह, ये कैसे हो सकता है? कितनी बढ़िया आवाज है। इसे पॉप करने में मजा आता है। तुम ये ड्रॉ क्यों नहीं करते? मुझे पॉपेट्स बहुत पसंद है। ठीक है, जेन इसे कलरफुल बना रही है, पर मैं इससे भी ज्यादा क्रिएटिव हूँ। मुझे बस यही चाहिए। पहले थोड़ी टेप लगाएं। अब इस तरह पेंट की बूंदें लगाएं और मजेदार पैटर्न बनाने के लिए कंघी इस्तेमाल करें। ये रंगों को थोड़ा मिला देगी। ब्रश स्ट्रोक से तो काफी दिलचस्प है, और जब आप टेप निकाल देंगे तो ये लाइंस एकदम साफ हो जाएंगी। देखा मैंने क्या कहा? वाह, ये काम किया। मेरी कोम, तुमने इससे क्या किया है? ये मेरी है। माफ करना। तुम्हें शर्म नहीं है? कैंडी खाओगी? मुझे नहीं लगता। एक सेकंड रुको। ठीक है, लाओ इधर दो।
ये दिलचस्प होगा। पर्पल मेरा फेवरेट। तुम सबसे ऊपर जाओ। अब ये हुई ना बात। अब ये पॉपेट लग रहा है। बढ़िया, चलो दिखाओ फिर। लो, कितना फंकी है। पर जेनिफर का एकदम जबरदस्त। और विनर है वो। मुझे नहीं पता था पॉपेट की भी बरसात होती है। ये रहा मेरा मार्कर और ये रहा 3D pen. सबसे पहले इस कैप के ऊपर गोल गोल बनाएंगे। हाँ, ये देखो, अब हम इसे निकाल सकते हैं। इस तरह एक लूप बनाएंगे और अब इसमें भी फिल करना है इस तरह से, आगे पीछे आगे पीछे कर कर। ठीक है, ये हो गया। जो हमने पहले बनाए थे अब उन्हें ले आए, इन्हें साथ में जोड़ दें। अब थोड़ा येलो कलर चाहिए। इस येलो 3D ink से मैं एक लेटर ड्रॉ करूंगी। छोटी सी हैट सर पर पहन लेंगे और अब मैं तैयार हूँ। Swing, heads up. आओ, ये क्या हुआ? हे, तुम क्या कर रही हो? हे भगवान, मैंने उसे मारा। मैं इस हैट को लिटिल डकी के ऊपर रख देती हूँ। ये इसने किया। दिन बीत ही नहीं रहा। मैं यहाँ पर कटिंग करवाने आई हूँ। ओह हाँ, आपको देखकर खुशी हुई। प्लीज आइए बैठिए। शुक्रिया। हम बिल्कुल। बाहर मौसम कैसा है? अभी भी गर्मी है। ठीक है, तो मैं आपके लिए क्या करूँ? मुझे बस थोड़े एंड से कटवाने हैं, स्प्लिट एंड्स निकाल दूँ और बस थोड़ा अच्छा दिखे। बिल्कुल बिल्कुल, ये आराम से हो जाएगा। बस आपकी चेयर एडजस्ट कर दूँ। बस थोड़ा सा, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और। जी हाँ, तो अब मैं शुरू कर रहा हूँ। आपके बाल बहुत खूबसूरत हैं, आप इनका ख्याल रखती होंगी। लगता है यहाँ से उलझे हुए हैं। क्या हो रहा है? तुम रुक क्यों गए? <laughs> कुछ भी नहीं, बिल्कुल भी मत घबराइए, सब काबू में है। हे भगवान, मेरे कोम टूट गए। ये तुमने ऐसा चेहरा क्यों बनाया हुआ है? ओह, कुछ भी नहीं, बस थोड़ी गैस है। <laughs> अब मैं क्या करूं? वो मेरी सबसे अच्छी कोम थी। रुको, बिल्कुल, मेरा ट्रस्टी 3D pen, इससे सब ठीक हो जाएगा। ये रही कोम की एक तस्वीर, हमें बस इसे ट्रेस करना है। मैं इसमें अपने मनपसंद रंग का पिंक 3D ink लगाऊंगा। हाँ, काफी अच्छे से काम कर रहा है। तो चलो, कोम का आगे का हिस्सा बन गया। हाँ, ये काफी अच्छा लग रहा है। हम इस पर लाइट ग्रीन करेंगे। ये बहुत खूबसूरत है। इसे ज्यादा नहीं कर पाए क्योंकि ये कोम है, तो हम इसको और सुंदर बनाएंगे। जब ये हो जाए हम इस पर फूल बनाएंगे। हाँ, बस हो ही गया। और वोला, एक नई कोम। ओह, वो तो सो गई, तो मुझे थोड़ा जल्दी करना होगा। ओह, माफ करना, मेरी जरा आंख लग गई थी।
ठीक है, लगता है ये लेवल मैं पार कर ही लूंगा। तो चलो, बस फाइनल ट्रेजर रन है, मैं ये कर सकता हूँ। ये क्या कर रहा है? काफी एक्साइटेड लगता है। मैं ये डंजन जीतने ही वाला हूँ। क्या मैं कुछ कर सकती हूँ? हाँ? ओह नहीं, अभी मैं खेल रहा हूँ। प्लीज। मैंने कहा ना नहीं, मैं खेल रहा हूँ। Please please please. मैंने मना किया ना। हाँ तो ठीक है, इतने मतलबी भी मत बनो। मेरी ड्रिंक भी खत्म हो गई। बढ़िया। सुनो, मैं तुम्हें देख रहा हूँ, मेरी गेम को हाथ मत लगाना।
मैं तुम्हें देख रहा हूँ, मेरी गेम को हाथ मत लगाना।
बेवकूफ कहीं का। तो वो चला गया है, यही मौका है। <laughs> उसे ये ऐसे छोड़कर नहीं जाना चाहिए था। वो इस गेम में अपने आप को माहिर समझता है। मैं उसे दिखाती हूँ मैं कितना बढ़िया खेल रही हूँ। वो तो इसके आसपास भी नहीं है। ये लो, और ये, और ये कैसा लगा? ओह ओह नहीं, मैंने मग गिरा दिया। ओह, वो गिर गया। नहीं, ये तो टूट गया। अब मैं क्या करूँ? अब उसे पता चल जाएगा कि मैं उसकी गेम खेल रही थी। एक सेकंड रुको, मैं समझ गई। जी हाँ, तुम मेरे साथ आ रहे हो। अब मैं अपना 3D pen इस्तेमाल करूंगी, इससे सारी परेशानी हल हो जाएगी। बस इसके कोने को ट्रेस करना है। हाँ, अभी तक तो ठीक लग रहा है। ऐसा ही करते रहना होगा। अब इसे ऊपर की तरफ से लगाएंगे और लाइंस बनाते जाएंगे, जैसे इसे स्टिच कर कर बंद करना हो या एक पैच बनाना ही समझ लें। उसमें बहुत सारी लाइंस चाहिए होंगी और जरूरी नहीं है कि परफेक्ट हो, बस काफी सारी बेस लाइंस होनी चाहिए। हाँ, और ये देखो, लगता है मैंने इसे ठीक कर दिया। मैं इससे अच्छा और कुछ नहीं कर सकती थी। ओह नहीं, वो वापस आ रहा है। मुझे अपनी जगह पर जाना होगा। जल्दी करो, चेयर पर वापस चलो। मैंने कर दिखाया। कुछ तो गड़बड़ है। मैं तुम्हें देख रहा हूँ। लगता है यहाँ कुछ ठीक नहीं है। कुछ तो गड़बड़ है। हाँ, खैर छोड़ो जो भी हो। चलो मैं अपना मग वापस फिल कर लेता हूँ। इस लेवल को जीतने के लिए मुझे हाइड्रेटेड रहना जरूरी है। बढ़िया है। उसने देखा तो नहीं ये मेरे मग पर क्या है। खैर, ये इसका क्या ही कर लेगी। छोड़ो, मैं अपनी गेम खेलता हूँ। सफाई करने के लिए शुक्रिया मिस्टर ब्रोकोली। हाँ क्या? ओह, मैं सपना देख रहा था। पता नहीं क्या टाइम हुआ है। मैं फोन में देख लेता हूँ। मेरा फोन नहीं! ये तो बहुत जोर से गिरा। नहीं नहीं नहीं, ये तो टूट गया। हे भगवान, बहुत बुरा हुआ। ये एक बुरा सपना है। ये क्या हुआ? मैं कहाँ हूँ? हाँ, मेरा फोन।
हे, मैं वही हूँ जहाँ मैं गिरी, याद है? हाय।
बुरा सपना।
हे भगवान, हाँ, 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 एक और बुरा सपना आया। हे भगवान, रुको, मेरा फोन। फिर मेरा फोन जहाँ था वहीं है, फर्श पर नहीं। पर अब मैं डर गया हूँ और मैं नहीं चाहता कुछ ऐसा हो। मैं जानता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। मैं अपना 3D pen निकालता हूँ और कुछ करता हूँ। ये पर्पल इंक इस्तेमाल करेंगे क्योंकि मुझे ये बहुत पसंद है। फोन के इस पर कलर करते हैं। बस इस तरह जिगजैग बनाना है और थोड़ा और जिगजैग और ऊपर नीचे। इसे भरने के लिए बहुत सारी 3D ink चाहिए होगी। ऊपर का हिस्सा हो गया, अब साइड्स करते हैं। बस ध्यान रहे कि अच्छे से कवर्ड हो। लो, मैंने पूरा फोन केस कवर कर दिया। मैंने इसे गिरा दिया। कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल भी नहीं टूटा। हे भगवान, मैं घबरा गया था, पर मेरा नया केस काम आया। अब मैं वापस सोने जा रहा हूँ। नहीं, ये नहीं, ये बिल्कुल काम नहीं आएगा, बिल्कुल भी नहीं। ये बकवास है। मेरा पूरा वार्डरोब एकदम बकवास है। ये कैसा तूफान है? हाँ, ये क्या हो रहा है? ओह, मेरे पास पहनने के लिए कुछ भी नहीं है। तुम किस बारे में बात कर रही हो? इतने सारे कपड़े तो हैं। पर जेक ने मुझे डेट पर जाने के लिए पूछा। <gasps> जेक, हे भगवान, तो अब हम क्या करें? खैर, ये शर्ट कैसी रहेगी, आपको क्या लगता है? या फिर ये रेड ड्रेस, या ये कुछ ज्यादा है? मुझे नहीं लगता ये अच्छी लगेगी। रुको, मेरे पास एक कमाल का आइडिया है। मैं भूल गई थी मेरे पास ये क्यूट सा क्रॉप टॉप है। ओह, पर इसके साथ पहनने के लिए मेरे पास कोई ज्वेलरी नहीं है। रुको, मैं जानता हूँ तुम क्या कर सकती हो। हाँ, मैं समझी नहीं। ओह हाँ, डैड, आप बहुत स्मार्ट हैं। पक्का इसमें कुछ होगा। नहीं, ये कुछ भी नहीं है, कुछ काम नहीं आया। आज की डेट सबसे बेकार होगी, मुझे कैंसिल कर देनी चाहिए। खैर, तो हम इसका कुछ कर सकते हैं। मैं बिना इयररिंग्स के बाहर नहीं जा सकती। मुझे समझ नहीं आ रहा। रुको, ये नेक पिलो और मेरा 3D pen. Honey, लगता है यही काम आएगा। हे भगवान, आप ठीक कह रहे हैं। ठीक है, एक वाटरमेलन स्लाइस की ड्राइंग लेंगे और अब इसे ट्रेस करेंगे। पहले ब्लैक इंक से इसे आउटलाइन करते हैं, बिल्कुल कोने कोने पर। अब अंदर की तरफ भी कुछ लाइंस ट्रेस करेंगे। ठीक है, काफी अच्छा बन रहा है। हालांकि अभी पूरा नहीं हुआ, करते रहना होगा। अब इसमें रेड वाटरमेलन कलर करेंगे, कोनों को भी रेड कलर ही देंगे। ये देखो, बिल्कुल आखिर तक। अब राइन की बारी। ये वाला ग्रीन अच्छा लग रहा है, बहुत मजेदार है। मुझे ये अक्सर करना चाहिए। अब मुझे डार्क ग्रीन चाहिए होगा और मेलन की सीड्स के लिए ब्लैक कलर। बस छोटे छोटे बनाने हैं। हाँ, और थोड़े से यहाँ भी। वो हो गया, कितना अच्छा लग रहा है। हाँ, ऐसा ही एक और बनाना है और चाहिए इयररिंग पीसेस।
देखो ये कितने ज्यादा अच्छे लग रहे हैं, मुझे बहुत पसंद आए। चलो मैं इन्हें ट्राई करूं, ये अच्छे लग रहे हैं ना, प्यारे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डैड, आपका आइडिया सच में काम आया। तो चलो अब मैं जेक के साथ डेट पर जा रही हूँ। ठीक है, तुम दोनों अच्छा समय बिताना। अब मेरा नेक पिलो कहाँ है? ओह ये रहा, ये बेहतर है। रुको, ये क्या है? ओह एक फोटो। ओह इसे तो देखो, कितनी खुश लग रही है, बहुत प्यारे हैं।
हेलो, हमारे साइंस शॉप में आपका स्वागत है। ये काफी अच्छा लगता है।
हाँ,
क्या हम इन्हें मिला दें? हाँ।
ये क्या करने वाला है? क्या ये आइडिया सही भी है? हे भगवान। ओह,
वाह, हम कहाँ हैं?
चलो पता लगाएं। हाँ।
देखा ये। तुम्हारे हिसाब से मैग्नेट्स को पानी के साथ इस्तेमाल करने से क्या होगा? पानी और मैग्नेट्स कौन सी बड़ी बात है?
कोई आइडिया है?
चलो ट्राई करके देखें। एक तूफान आने वाला है लोगों।
जैसा तुम कहो जेक।
गर्र गर्र।
क्या तुम्हें यकीन है?
हाँ हाँ। ओह, चलो इस तरह ट्राई करें। चलो भी।
मेरे हिसाब से कुछ नहीं हो रहा।
ओह मैन।
एक मिनट रुको, दिमाग की बत्ती जली। हे, अपना हाथ यहाँ रखो।
अच्छा,
चलो देखते हैं अब क्या होता है। ठीक है,
शायद कुछ हो रहा है।
मैग्नेट्स पानी को नीचे खींच रहे हैं।
देखो, हाँ, विश्वास करो, ऐसा हो रहा है।
मैं नहीं जानती थी मैग्नेट्स पानी को हिला सकते हैं। हाँ, ये एक परफेक्ट तूफान के लिए कैसा रहेगा? हाँ
अच्छा था।
हाँ। ओह, उतना मुश्किल नहीं था, है ना?
हाँ। तुम्हें क्या लगता है तुम पानी के बारे में सब जानते हो? अब समय है तुम्हारा दिमाग हिला डालने का। अगर ये चीजें मिला दी जाएं तो क्या होगा और हमें क्या करना है?
शायद हमें खुद ही पता लगाना होगा। ये तो बहुत बड़ी बड़ी बोतलें हैं।
ये मुश्किल है।
वैसे ये करना कैसा रहेगा?
मैं नहीं जानती।
हाँ, ओ वाह, कितने मुलायम हैं।
Hello there.
हाँ, क्या इससे कुछ होगा?
लगता नहीं।
रुको, मुझे एक बॉटल दो।
ठीक है।
पहले मैं इसमें बॉल्स डालूंगा। ऐसे लग रहा है जैसे रेनबो की बारिश हो रही है।
क्या?
हाँ, चलो बोतलों में थोड़ा पानी डालें।
ठीक है।
ध्यान से, अब गिराना मत।
कुछ ना कुछ तो जरूर हो रहा है।
हो गया। मेरा कार्ड। अब ये कार्ड इस पर रखते हैं और उल्टा करते हैं।
तुम तो बहुत अच्छे से कर रहे हो। और अब क्या?
अब समय है जादू का। ये देखो। हाँ, मेरे प्लान ने काम कर दिखाया। देखा?
वाह, लग रहा है जैसे ये सब नाच रहे हैं। आह, मुझे विश्वास नहीं हो रहा, क्या बात है।
हाँ,
वाह।
चलो फिश और आर्ट को जोड़ें। कोई सवाल? समझ गया।
तुम क्या करने वाले हो?
विश्वास रखो।
ये धुल तो जाएंगे ना जेक?
हाँ, ये सही रहेगा। हाँ, अच्छी लग रही हो।
मुझे दो। <laughs> वाह जेक, ये बहुत बढ़िया है।
हाँ, हमने कर दिखाया। तुम लोगों को हुआ क्या है?
ठीक है।
अच्छा, तो फिर क्या? तो वहां जाना कैसा रहेगा?
हाँ, हम कहाँ हैं?
शायद ये एक बाथरूम है।
हे जेक, मैं समझ गई क्या करना है। दो मुझे। इस फिश को सिंक में होना चाहिए। इसे भी।
अब देखो, इन फिशेस को तैरना चाहिए, है ना? वो, ये मजेदार है ना?
क्या बात है। टैडपोल्स कैसे रहेंगे? तुम्हें पता है, मैंने आज से पहले कभी टैडपोल्स नहीं बनाए। तैरने का समय है नन्हे दोस्तों। वो उन्हें जाते हुए देखो।
<laughs> ये बहुत मजाकिया है।
हाँ, साइंस कूल है। इसमें बहुत दिमाग लगेगा। इस सवाल का जवाब पता है? कोई आइडिया नहीं है।
शायद मुझे पता है।
मुझे हरा दिया।
देखो।
क्या सच में?
ये काम नहीं कर रहा।
अच्छी कोशिश थी क्लोए। समझ गया। इस तरह करो। इस पेन को देखो। इस तरह इंक बाहर निकालो, फिर अपने मुंह से फूंक मारो। हरी इंक बाहर आती हुई दिख रही है। अब अपना मनपसंद हेयर मास्क लो और उसमें इंक मिलाओ। अच्छे से मिलाना मत भूलना। इस खूबसूरत रंग को देखो। चलो ट्राई करें।
ठीक है। पहले स्ट्रैंड पर हरा रंग लगाएं, फिर ऊपर फॉइल लपेट दें। अब पर्पल से एक और स्ट्रैंड रंगें। हाँ, हो गया।
नहीं, इसे थोड़ी देर के लिए रहने दो।
ठीक है।
मेरे ख्याल से ये तैयार है।
सच में कूल।
हाँ, ये बहुत अच्छे से हुआ। बहुत बढ़िया रंग आया है। टडा, देखकर अच्छा लगा।
एक मिनट। वाह, मैं रेनबो प्रिंसेस लग रही हूँ। हाँ, ये बहुत कूल है। तुम्हें ये काम शुरू कर लेना चाहिए।
हो सकता है। अग, कुछ पीना है। ओह हाँ। ओह, क्या इसे बंद करने का दूसरा तरीका पता है? करो।
ये दिलचस्प है।
ये नैपकिन कैसा रहेगा? हमें बस इस नैपकिन को रोल करना होगा। टेबल पर सीधा रखकर फोल्ड करते हैं, फिर एक छोटे से बरीटो की तरह रोल। देखा, और स्टॉपर बन गया। वाओ, ये आसान है क्लोए।
लगता नहीं ये काम करेगा। देखो, जैसे ही मैं इसे उल्टा करूंगी, ड्रिंक बाहर गिरने लग जाएगी। देखा, ये काम नहीं कर रहा।
हे, तुमने गंदगी कर दी।
आहा, चलो इसे दोबारा ट्राई करेंगे। बोतल को पूरा भरना होगा। ऊपर तक भर जाने तक डालते रहें। नैपकिन को बोतल के ऊपर रखें।
क्या तुम्हें यकीन है?
हाँ, देखो।
क्या बात है।
हाँ, अब ये काम कर गया। पास से देखो।
ठीक है। आह,
<laughs> हाँ।
क्या ये जरूरी था? ठीक है, ये काफी अच्छा था, मजेदार था।
<laughs> पहले इसे घुमाते हैं। ये कहाँ रुकेगा? एक रेनबो। ओह, मैं इंतजार नहीं कर सकती। वाह, ये कहाँ से आया? इतनी सारे पॉपेट्स। वाह सारा, जरा ये देखो। वाह, तुम बहुत लकी हो। बस यही, मुझे बस एक बेल मिली। ठीक है, जरा इसे रिंग करूं। अरे वाह, एक नाचता हुआ यूनिकॉर्न मुझे पसंद आया। शुक्रिया mister unicorn, bye. Unicorn cereal, yummy. अच्छा लग रहा है। चलो शुरू करें। वाह, मैंने इतने पॉपेट्स पहले कभी नहीं देखे। बहुत मजा आने वाला है। ये तो खत्म ही नहीं हो रहे। और भी हैं, तुमने देखा? ये दोबारा भर गया। इन्हें पॉप करने में पता नहीं कितना समय लग जाएगा। शानदार। ठीक है, मेरी बारी। शुक्र है मैं हमेशा अपने साथ एक बोल और दूध का ग्लास रखती हूँ। ये देखो, कितना कलरफुल है। मैं इसे चखना चाहती हूँ। बढ़िया। मिंडी, तुम ठीक तो हो? मैं ठीक हूँ। ठीक है, मैं बस अभी बाहर आती हूँ। मदद चाहिए हो तो बता देना।
हम इसे साथ में घुमाएं। ओह, ब्लू। देखो, एक रिंग। और मेरे पास सोडा आया। मैं इसे पहनूंगी। एकदम फिट आ गई। आखिरकार मुझे मेरा प्यार मिल गया। मैं तुम्हारा हाथ मांगने आया हूँ। ओह, शुक्रिया मेरी जान। ये मेरी है। हे, छोड़ो। अम नम नम। रुक जाओ, फिर मिलते हैं। बहुत अजीब था, वो मेरी रिंग ले गया। मुझे हंसी आ रही है। ठीक है, मैं अपना सोडा ट्राई करूंगी। बहुत मजा आएगा। वो जरा ये देखो, ये एकदम ब्लू है। और इसमें एक और चीज डलेगी, थोड़ा सा मैजिक डस्ट। ये गया इसमें। मैं सारा ही डाल देती हूँ। अब एक स्ट्रॉ चाहिए। हम इसे मिलाएंगे। ये काम कर रहा है। कितना सुंदर है। यमी। हाँ, मिंडी, वो मेरी रिंग लेकर चला गया। मैं बहुत दुखी हूँ। मेरे पास एक और स्ट्रॉ है, मैं इसे इसमें डाल देती हूँ। मिंडी, ये ट्राई करो। सच में? वाह, ये अच्छा है। आह, तो तुम या मैं? मैं। काश कुछ अच्छा हो। ये रेड है। ओह, वाह, बहुत अच्छे। ब्रूम ब्रूम। यहाँ कुछ और भी है। मजेदार लगता है। ये बटन क्या करता है? वो जरा इसे तो देखो। ओह, उप्स, माफ करना, अच्छा नहीं हुआ। मैं थोड़ी कैंडी खाऊंगी। ये बहुत छोटी है पर इसका स्वाद अच्छा है। बाकी की भी खा जाती हूँ। मुझे बहुत पसंद आई। ओह, काश मेरे पास भी कैंडी होती। तुम्हें लगता है वो वापस आएगी? रुको, इसमें भी कैंडी है। मुझे तो पता ही नहीं था। अब मैं ट्राई करूंगी। आ जाओ। ये कमाल है। है, ये किसकी चीज है? ओह, मुझे मत देखो, ये उसका है। सारा, क्यों? ये लो। शुक्रिया। ओह, स्वीट बाय। अब एक ही चारा है। नहीं, प्लीज ये मत करो। नहीं, वो गलती से हुआ था। रुको। हाँ, कूल, ये लाजवाब है। शुक्रिया मिस्टर एलियन। रुको, तुम क्या कर रहे हो? मैं इसे चलाऊंगा, पर कोई इसका विश्वास नहीं करेगा। हाँ। मैं इसे घुमाऊं? ठीक है, तो चलो। पर्पल। ओह, एक सेल फोन। कितना प्यारा है। बढ़िया। वो कितना कूल फोन है। वाह, मुझे चैलेंज पसंद आया। सेल्फी। बहुत खूबसूरत है। अरे नहीं, ये तो गलत बात है। मैंने रूल्स नहीं बनाए। ये गलत है। मुझे कॉल करना होगा। हे, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। हाँ हाँ, अर्जेंट है। बस आराम से बैठो। क्या? वो देखो। जो भी हो, कैमरा को मैं पसंद हूँ। ये क्या हुआ? ये काम किया। शुक्रिया। पैसे दो। वाह, कितनी डिमांडिंग है। सब सही रहा। शुक्रिया, बाय। क्या ये तुमने किया? तुम कितनी मतलबी हो। तुम किस बारे में बात कर रही हो? ये बस खिलौना है, देखो। रुको, क्या ये चॉकलेट है? ये हुई ना बात। मैं कभी भी खा सकती हूँ। ओह, चलो भी। अरे हाँ, ये तो लॉलीपॉप है। खुशबू अच्छी है, खाने में अच्छी है। ओह हाँ। मेरी बारी। पिंक। वाह, रोजेस कितने रोमांटिक हैं और स्वाद भी अच्छा लगता है। चलो खाएं। वाह, ये बहुत अच्छा था। वाह। हेलो, मैं इंतजार कर रही हूँ। ये क्या? मैंने इतने सारे रोजेस कभी नहीं लिए। एक आइडिया है, वो जरूर काम आएगा। मिंडी क्या कर रही है? मुझे टेप चाहिए। लो, एक रोज क्राउन। कितना सुंदर है। बस अब सब थोड़ा जल्दी हो जाए। आखिरकार स्पेगेटी। खैर, चलो ट्राई करें। वाह, हाँ, बस यही। कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे पसंद है। अब तुम देखना मैं कैसे लग रही हूँ। एकदम खूबसूरत है ना? स्ट्रॉबेरी मुझे पसंद आई। और चाहिए, देखने में तो अच्छा है। अपना खुद का लेकर आओ। ठीक है। शो शुरू होने वाला है, इसे ऑन कर दो। मुझे वो बहुत पसंद है, वो सबसे अच्छी रेनबो यूनिकॉर्न है। ठीक है, तो मेरे दोस्तों, तुम कुकिंग के लिए तैयार हो? हम ये पिंक कलर इस्तेमाल करेंगे। दिखाओ तुम्हारे पास क्या है। शुक्र है हमने पहले से ही पिंक फूड ढूंढ लिया है। अरे वाह, हम एक और कलर इस्तेमाल करेंगे, ब्लू। तुम्हारे पास ब्लू फूड भी है? हाँ, मैं जानती थी वो आज ब्लू भी चुनेगी। तो मैं ब्लू स्नैक्स भी लेकर आई हूँ और मैं भी। बहुत अच्छे। तो चलो, अगला कलर कौन सा है? ऑरेंज कैसा रहेगा? तुम्हारे पास कुछ ऑरेंज है? हमारे पास बहुत सारा ऑरेंज सामान है, स्नैक्स और ड्रिंक्स भी। हमने सब कुछ इकट्ठा कर लिया है। ब्रावो, ये रेनबो फूड्स की अच्छी कलेक्शन है। तो अब तुम सबसे अच्छा रेनबो फूड बनाने वाले हो। ये हमारे और हमारे खाने के साथ क्या हो रहा है? हे भगवान, हम कहाँ हैं? जरा देखो तो। अरे वाह, हम अपने फेवरेट यूनिकॉर्न के साथ टीवी में हैं। हेलो, तो तुम मेरे चैलेंज के लिए तैयार हो? हे भगवान, मुझे भी डोनट्स चाहिए, पर कलरफुल डोनट्स ज्यादा बेहतर रहेंगे। तुम्हें ऐसा नहीं लगता? हे भगवान, लगता है ये हमारा पहला चैलेंज होने वाला है। मैं जानती हूँ क्या करना है। जरा रुको, क्या तुम हमेशा मुझसे सामान ले लेती हो? अरे वाह, तुम तो बैटर मिक्स कर रही हो। हाँ, मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं बेकिंग में माहिर हूँ। इस बैटर को हम कप में डालेंगे। इतना काफी है। अब हमें कलरिंग ऐड करनी है। पहले ब्लू डालेंगे। अब इसे कप से निकाल लेते हैं। अब बैग को स्क्वीज करेंगे, ऐसे कलर मिक्स हो जाएगा। अरे वाह, अब डोनट मोल्ड की बारी है। अलग अलग कलर्स डालेंगे। ये बहुत सुंदर दिखेगा। मैं जानती हूँ, मैंने इन सारे मोल्ड्स को भर दिया है। बस आखिरी वाले को येलो से भरेंगे। बढ़िया लग रहे हैं। अब इन्हें अवन में रख देते हैं। मुझे अपना काम करना होगा। शुक्र है मेरे पास सामान है। मुझे कुछ भी स्क्रैच से नहीं बनाना पड़ा। वो बोरिंग होता है। मेरे छोटे छोटे डोनट्स तैयार हो गए हैं। अब मुझे इन्हें पेंट करना है। कितने प्यारे हैं और सुंदर भी। मुझे एक कलर समझ नहीं आ रहा, तो मैं स्प्रिंकल्स लूंगी। थोड़ा पेपर चलेगा। ये कितने प्यारे लग रहे हैं, मैं रो दूंगी। एक ट्राई करके देखती हूँ। चलो ग्रीनी, आओ। हो गया, काफी देर से बेक हो रहा था।
खुशबू तो अच्छी है, काफी कलरफुल लग रहे हैं। हाँ, बिना डेकोरेशंस के डोनट्स का क्या काम। इसे निकालकर इस फ्रॉस्टिंग में डिप करते हैं और इस तरफ से इसे स्प्रिंकल्स में डिप करेंगे। अरे वाह, कितने प्यारे लग रहे हैं मेरे प्यारे से रेनबो डोनट्स। मुझे अपने डोनट्स पसंद नहीं है, इन्हें खाने से दांत में दर्द हो रहा है। अरे वाह, तुम्हारे डोनट्स तो कमाल के लग रहे हैं। तुम्हें अरेस्ट किया जाता है। रुको, तुम्हें वो खुशबू आई? हाँ, बहुत अच्छी है। रुको, वो चली गई, तो अब मैं भी निकलती हूँ। वो यही कहीं से आ रही है। वो खुशबू तो इस टेबल से आ रही थी। उप्स, मैं जरा छिप जाती हूँ। तुम में से किसी ने यहाँ कुछ किया है, है ना? ठीक है, मैं मानती हूँ, मैंने ही खजाना चुराया है। हाँ, मुझे ले जाओ। ये क्या, इतना गोल्ड और कैश उसके पॉकेट में पड़ा था। जिसने भी ये डोनट्स बनाए हैं वो एक जीनियस है। हे भगवान, ये बहुत अच्छे हैं। इससे अच्छे डोनट्स मैंने कभी नहीं खाए। हे, ये तुम्हारे पास क्या है? कुछ भी नहीं, मैं इसे हटा लेती हूँ। खैर, जैसा तुम कहो। कितने अच्छे डोनट्स हैं। हाँ, मैं यहीं नीचे रहूंगी। याइक्स, बाल बाल बचे। ओह, ऐसा एग किसे नहीं पसंद, खासकर नाश्ते में। हाँ, चलो अब एग्स बनाओ। एग्स? सच में? बिल्कुल मजा नहीं आएगा। खैर, देखते हैं इसके नीचे क्या है। सच में? 1 2 3 4 5। ठीक है, मैं समझ गई। और वो चली गई। मैं इस चैलेंज पे क्या करूं? मेरे पास एक आइडिया है, थोड़ा सामान चाहिए होगा। हेलो, हाँ, जल्दी से जल्दी डिलीवर कर दो प्लीज। ओह, आ गया। शुक्र है इतनी जल्दी शिप हो गया। ठीक है, ये रहे मेरे एग्स। इन्हें अब तोड़ते हैं और योक्स और वाइट्स को अलग अलग कर लेंगे। अब मैं इसमें वाइट्स को डालने वाली हूँ। चलो थोड़ी फूड कलरिंग भी डालें। अब छोटे से वुडन स्टिक से इसे मिक्स कर लेंगे। हो गया, कितना बढ़िया ब्लू कलर आया है। अब इसे इस तरह ऊपर डालेंगे और फिर ढक्कन लगा देंगे। ये बिल्कुल कसकर बंद करें। और अगला स्टेप है कि हमें इसे पानी के पॉट में डालना है। इन्हें पकाने के लिए पानी को गर्म करना होगा। अब ये वाइट नहीं रहे क्योंकि मैंने कलर डाला है। चलो इन्हें खोलकर देखते हैं क्या बना। वाह, जरा इसे देखो, ये ब्लू हो गया और हार्ट की शेप का बन गया। अब इसके अंदर एग योक्स डाल सकते हैं, पर एग योक्स को भी हमें पकाना होगा, तो अब इसे वापस पॉट में डाल देते हैं। इतना काफी होगा। चलो इन्हें निकाल लें। ये देखो, हाँ, ये परफेक्ट लग रहे हैं। इन्हें अब मोल्ड से निकालकर प्लेट में डालते हैं। देखो कितने मजेदार कलर्स और शेप्स हैं। उसे ऐसे ही रेनबो एग्स चाहिए थे। वाह, ये तो बढ़िया लग रहे हैं। रुको, हाँ, इधर आओ बेवकूफ बर्ड। हे, इस बर्ड को देखो। हमें रेनबो एग्स बनाने थे, बर्ड नहीं। हाँ, एग्स। ओह, मैं शायद वो समझी नहीं। कोई बात नहीं, कम से कम मुझे बर्ड तो मिला।
तो ठीक है, अब अगला क्या करें? नूडल्स। नूडल्स किसे नहीं पसंद है ना? पर हाँ, मुझे वो कलरफुल चाहिए। चलो रेनबो नूडल्स बनाओ। हाँ, रेनबो नूडल्स। मैं नहीं जानती ये कैसे किया जाए। क्या तुम्हारे पास कोई आइडिया है? मुझे तो समझ नहीं आ रहा ये कहाँ से आ गया। देखते हैं इसमें क्या है। हे, इसमें तो कुछ नहीं है, ये खाली है। ओह बेचारी लड़की, प्लेट में देखो। ओह प्लेट, अरे हाँ, मुझे लगा इसमें होता है। लगता है हमें इंस्टेंट नूडल्स मिले हैं और कलर भी है। ये मुझे दो। ठीक है, ये रहा एक पानी का बोल। इसके अंदर रेड कलर डालते हैं। हो गया, इतना काफी है। अब इसके अंदर रामेन नूडल्स डालेंगे। इसे मिलाना होगा ताकि नूडल्स थोड़े ढीले हो जाएं और कलर मिक्स हो जाए। जरा इसे देखो, नूडल्स भी रेड हो गए होंगे। अब इन्हें बाकी कलर्स के साथ प्लेट में वापस रख देंगे। खुशबू तो अच्छी है, तुम्हें ऐसा नहीं लगता? ना स्वादिष्ट लग रहा है। वो शानदार। हे, हाथों से नूडल्स नहीं खाएंगे। तुम यही रुको, मैं चम्मच लेकर आती हूँ। ओह न्यूटेला, अरे वाह, ये क्या है? तुमने मेरा दिल क्यों तोड़ा? मैं नहीं करना चाहता था। वाह, ये तो घूमती ही रहेगी। मैं थक गई हूँ। कितना समय लग रहा है, मैं और कितना इंतजार करूँ?
नहीं, तुम हाथ से नूडल्स नहीं खा सकती। ब्ला ब्ला ब्ला।
बहुत हुआ, अब ये नूडल्स मेरे हैं। हे रुको, वो नूडल्स खा रही है। ओ नहीं, वो आ गई। मुझे लेकर भागना होगा। मुझे फोर्क्स मिल गए। हाँ, नूडल्स कहाँ चले गए? उसे लगता है वो मुझसे छिपा लेगी। मैं नूडल के साथ साथ ही जाऊंगी।
हाँ <laughs> तुमने मुझे ढूंढ लिया।
जब तक मैं गई तुमने सारे के सारे नूडल्स खा लिए।
नहीं, सारे नहीं, तुम्हारे लिए अभी भी बचे हैं।
देखते हैं क्या है। ये रहा मेरा क्लाउड, देखो, बूम। ये है तुम्हारा अगला चैलेंज, रेनबो क्लाउड्स। कितने स्वादिष्ट लग रहे हैं ना? तो क्यों ना इसे शुरू किया जाए। क्या रेनबो क्लाउड्स? क्लाउड्स खाने लायक नहीं होते। मुझे बस कोई अच्छा आइडिया ढूंढना होगा। रुको, मैं नहीं सोच पा रही। चलो मुझे अपना आइडिया बताओ, तुम्हें बहुत पसंद आएगा। देखो, हम ये क्लाउड लैंप इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या? बिल्कुल नहीं, ये बकवास है। ठीक है, तुम्हारे पास कौन सा आइडिया है? बहुत सिंपल है, पहले देखेंगे कौन सा क्लाउड पसंद आ रहा है और फिर उसे खींच लेंगे। हाँ, ये काम कर सकता है। ठीक है, इसी आइडिया पर काम करते हैं। हाँ, लगता है मैं कुछ कर सकती हूँ। बस अपने यूनिफॉर्म पहन लूँ। हेलमेट लगा लिया। अब मैं अपने क्लाउड को पकड़ने के लिए तैयार हूँ। फिर मिलते हैं, बाय। और मैं क्या करूँ? मुझे कुछ सोचना होगा। मेरे दिमाग में भी कुछ आइडिया आएगा। वो यहाँ इतना अंधेरा क्यों है और सब खाली है? मुझे भूख लगी है। हे, इस प्लेट को देखो, खाना है। मुझे वॉफल सैंडविच बहुत पसंद है। ओह, खुशबू बहुत अच्छी है। ओह हाँ, ये तो मैं बस सोच रही थी। पर एक सेकंड रुको, मैं जानती हूँ क्या करना है। इस बैटर को अलग अलग बोल्स पे डालेंगे।
इसका स्वाद अच्छा होगा, मैं जानती हूँ, पर मुझे कलर करना होगा। एक पॉइंट यहाँ, इस बोल में रेड। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं ब्लू, येलो और पर्पल भी बनाऊंगी। हो गया, मेरे बैटर्स में कलर हो गया। अगले स्टेप के लिए तैयार है। अब मैं इस वॉफल आयरन के ऊपर ये बैटर डालूंगी। ज्यादा नहीं, क्योंकि मुझे रेनबो वॉफल चाहिए और मुझे और कलर्स भी डालने हैं। हो गया। अब इन वॉफल्स को कुक करना शुरू करते हैं। टडा! मेरा रेनबो वॉफल बन गया। अब इसके ऊपर व्हिप्ड क्रीम डालेंगे। मैंने अपने रेनबो के साथ क्लाउड्स भी बनाए हैं। अब थोड़े स्प्रिंकल्स डाल देंगे। कितना सारा कलर आ गया, मुझे बहुत पसंद आया। हाँ, इतना काफी है। हो गया। ये वो, इससे अच्छी चीज मैंने कभी नहीं बनाई। ओह, तुम क्लाउड हंट से वापस आ गए, कैसा रहा? बहुत बढ़िया। मेरा क्लाउड देखो। हे रुको, वो कहाँ गया? अरे नहीं, वो तुमने ये रेनबो वॉफल खुद बनाया है, मुझे दो। तुमने मेरे बिना कैसे किया? स्वाद बहुत अच्छा है। रुको, ये तुम्हारे लिए नहीं था। ओह चलो, तुम खा लो। तुम दोनों ने बहुत अच्छा किया। मुझे पेंटिंग पसंद है, इसमें बहुत सुकून है। अब मैं लाइट पिंक कलर करूंगी, ये बहुत सुंदर है। ओह, मुझे किसी का मैसेज आया, देखते हैं। ओह, एक रेनबो पार्टी, तो चलते हैं, मजेदार होगी। ठीक है, मुझे उसी हिसाब से कुछ पहनना होगा। ओप्स, पेंट ब्रश। ठीक है, तो what doll, तुम्हारे पास मेरे लिए क्या है? ये बिल्कुल अच्छा नहीं है, इसमें कोई कलर नहीं है। तो अब मैं क्या करूं? मुझे थोड़ा रेनबो ही बनना होगा ना। अरे रुको, मेरे पेंट्स, ये कितने कलरफुल है। मैं इनसे कुछ कर सकती हूँ। मैं जीनियस हूँ। ठीक है, अब मैं रेनबो फाइट होने वाली हूँ। मुझे बस पेंट्स और पेंट ब्रशेस चाहिए। दोनों कलर्स को साथ में लेंगे और अब इनको आंखों पर लगाएंगे। अब कलर्स को बदलेंगे और नीचे लगाएंगे। बहुत अच्छा लग रहा है। ये एक रेनबो पार्टी है। मुझे और कलर्स चाहिए। मुझे इसके लिए बड़ा ब्रश चाहिए होगा। ठीक है, ये कलर्स ब्रश पर आ गए, तो ये पेंट करने के लिए तैयार है। चलो अब ये मेरे लिप्स पर लगाएंगे। हाँ, अब लगाएंगे ग्रीन मस्कारा। मजेदार है। लैशेस पर कलर जरूर आना चाहिए। ओह हाँ, मुझे थोड़ा ब्राउन कलर भी चाहिए। ये ऑरेंज है। दोनों को शेप में रखना होगा। काफी बढ़िया लग रहा है। ये देखो, बस थोड़ा सा और हो गया। और अब थोड़ा सा और। हे भगवान, ये ब्लू फ्रेकल्स कितने सुंदर है। काश हमेशा मेरे ये छोटे ब्लू फ्रेकल्स रहते। ठीक है, मेरा रेनबो मेकअप पूरा हुआ। हाँ, ये क्या है? इन लाइट्स को तो देखो। वो ये एक रेनबो पार्टी है और कितनी कूल है। वो तुम्हारा मेकअप कितना जबरदस्त है, तुमने खुद किया। ये मजेदार है। ये रेनबो पार्टी के लिए अच्छा है। पानी गर्म हो चुका है तो मैं अब सूप पी सकता हूँ। मैं सुबह से इसे पीने का इंतजार कर रहा था। इसे पीकर बहुत अच्छा लगता है। अब देखते हैं टीवी पर क्या आ रहा है।
कुछ और देखते हैं। हाँ सबको, मैं आज तुम्हें अपना नया घर दिखाऊंगी, मेरे साथ आओ। तो ये मेरा पार्टी रूम है, पूरा दिन यहाँ डीजे चलता है। ओह डीजे, बहुत मजेदार होगा। हाँ, टीवी फिर से खराब हो गया। चलो भी। ये रहा मेरा ऑफिस, मेरा नया पीसी और गेमिंग व्हील के साथ। हाँ बिल्कुल, मैं इसमें अच्छी हूँ और जब मुझे आराम करना होता है तो मैं यहाँ नहाती हूँ। वाह, ओह गर्म है। और जब मुझे सोना होता है तो मैं खुद को पैसों से ढक लेती हूँ। अरे यार, मुझे नहीं देखना। काश मेरी जिंदगी भी ऐसी होती। मेरे ऊपर सूप गिर गया है तो मुझे नहाना ही होगा। काश मैं भी नहाते हुए बाथ बॉम्ब से बबल्स बना पाता। इस रफ स्पॉन्ज से खुद को रगड़ना होगा। अरे यार, साबुन भी नीचे गिर गया। हाँ तो मेरा साबुन कहाँ गया? वो रहा, वापस आ जाओ। मैं उन कलरफुल बाथ बॉम्ब्स को सोचने से रुक ही नहीं पा रहा। रुको जरा एक सेकंड रुको, लगता है मेरे पास एक आइडिया है। हाँ, पहले एक खाली बोल लेंगे और थोड़ा बेकिंग सोडा थोड़ा इस बोल में डाल देंगे, इतना काफी होगा। अब इसमें सिट्रिक एसिड डालेंगे और अब थोड़ा कोकोनट ऑयल, ये सही रहता है। अब हम इसे इस विस्क से विस्क करेंगे। सारा पाउडर मिलता जा रहा है। ये देखो, ये रहा एक बड़ा बोल और छोटे छोटे बोल्स भी। मुझे इसमें भी कलरिंग चाहिए क्योंकि मैं इन्हें सुंदर बनाना चाहता हूँ। मिक्स करना थोड़ा मुश्किल है पर मिलाते रहना होगा। अब सिलिकॉन ट्रे की बारी। अपनी बड़े वाले बोल को ध्यान में रखना, इसका मोल्ड अलग है। मैं चम्मच से इस मोल्ड में भरता जाऊंगा। हाँ, अब इसमें थोड़े कलर्स भी भरेंगे और व्हाइट पाउडर से इसे ढक देंगे। अच्छा है, थोड़ा सा और डालेंगे। और अब इसके ऊपर इसे सेट करने के लिए एंटीसेप्टिक स्प्रे डालेंगे। ये देखो, अब हम इसे मोल्ड से निकाल सकते हैं। जी हाँ, अब मैं अपना क्लाउड बाथ बॉम्ब इस्तेमाल करने के लिए तैयार हूँ और मेरा बाथ बॉम्ब बेहतर है क्योंकि ये मैंने खुद बनाया है। चलो इसे डालें। ओह, देखो कैसे बबल्स बन रहे हैं। इसका फिज तो देखो। अरे वाह, रेनबो कलर्स दिख रहे हैं। मुझे इन्हें देखकर बहुत खुशी होती है। शुक्र है मैंने अपना साबुन गिरा दिया था। कितना अच्छा दिन है। हे, क्या हुआ है? तुम कहाँ हो? माफ करना, माफ करना, मैं बस रास्ते में ही हूँ। ओह नहीं, इन रंगों को तो देखो। मैंने सिर्फ व्हाइट पहना है, ये मुझे अंदर नहीं जाने देंगे। ओह नहीं, उप्स, बहुत बुरा हुआ। रुको, क्या ये तुम हो? हे, मुझे देख पा रहे हो? मुझे जल्दी से जल्दी कुछ करना होगा। क्या मैं कहीं छिप सकता हूँ? ट्रैश can में। बहुत बुरा है, पर मेरे पास कोई चारा नहीं। ठीक है, तो चलो सीधा ट्रैश can में। हाँ, मुझे गलती लगी होगी। फिर बाल बाल बचे, उसने मुझे देख ही लिया था। बॉय, यहाँ सब कितना गंदा है। आओ, ये क्या है?
मेरा आर्ट का करियर खत्म हो गया है। हाँ, यहाँ क्या है? अरे वाह, ग्लिटर। ठीक है, ये रही एक प्लेट। अब मुझे इस पर ग्लिटर डालना होगा। ये रेड कलर बहुत सुंदर है। मुझे बस इसकी एक लाइन बनानी है। और अब थोड़ा गोल्डन ग्लिटर, इसे डालते जाएंगे। ओह, तीसरे नंबर पर ग्रीन अच्छा लगेगा। और अब बाकी के भी। अब मैं इस पूरे ग्लिटर पर अपना हाथ रखता हूँ। ओह, जरा ये देखो, कितना स्पार्कली है और शाइनी भी। अब ट्रैश can से निकल जाते हैं। हाँ, यहाँ लगाएंगे हाथ। हाँ, अब मैं मजेदार ग्लासेस पहन लेता हूँ। चलो इस पार्टी में चले। मैं वैसे ही लेट हो चुका हूँ। बेब, माफ करना, यहाँ आते हुए मुझे बहुत समय लग गया। तुमने मुझे यहाँ बहुत इंतजार करवाया है। हाँ, पर मेरी शर्ट तो देखो, मैंने खुद बनाई है। रुको, ये तुमने बनाई? अरे वाह, क्या बात है। हे, हम पार्टी में जाने के लिए तैयार हैं। जरा मुझे तुम्हें देखने दो। ठीक है, तुम जा सकते हो। मैं देखने के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ कि हमारे कंटेस्टेंट्स ने क्या बनाया। ओह, हमारी पहली कंटेस्टेंट अपनी डिश के साथ आ गई। ठीक है, तो दिखाओ तुमने क्या पकाया।
हाँ ठीक है, मैंने अपना फेवरेट डिजर्ट बनाया, बनाना फ्रूटी पलूजा।
ये क्या चीज है? जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने प्लेटिंग पर खास ध्यान दिया है। मैं चाहती थी कि खाने के साथ इसका कलर बैलेंस हो। ये बस फ्रूट और कैंडी ही है। ये रहे तुम्हारे स्कोर्स।
माफ करना, ये कैसा मजाक है?
ठीक है, अगला कंटेस्टेंट प्लीज। हेलो हेलो, ये रही मेरी डिश। आपसे मिलकर अच्छा लगा। खैर, मैंने अपनी कुकिंग जर्नी जवानी में शुरू कर दी थी। ओह हाँ, मेरी डिश बिल्कुल ये रही। तो पेश है कैरमल रिडक्शन सॉस के साथ मार्शमेलो मिंट। क्या? मुझे यहाँ से दिख भी नहीं रहा। ये बहुत छोटा है। वो अभी भी बात कर रहा है। हम थक गए। क्या ये मेरे स्कोर्स कैसे हो सकते हैं? ओह, ये कॉन्टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं जा रहा। घबराओ मत, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पर शायद तुम्हें मेरी डिश समझ ही नहीं आई।
हाय, मैं कॉन्टेस्ट के लिए आया हूँ।
एक बच्चा? सच में? तो हमें अब बच्चों से कम्पीट करना होगा।
ठीक है, खैर तो मेरा खाना देखो।
वाह, कितना सुंदर रेनबो केक है। देखने में ही कितना जबरदस्त लग रहा है। रेनबो फ्रॉस्टिंग बनानी आसान है। आपको बस फ्रॉस्टिंग कलर्स लेने हैं और इन्हें एक प्लास्टिक रैप पर लगाना है। आपको अपनी रेनबो पर जितने रंग चाहिए आप लगा दें। ये देखो, मैं पर्पल कलर से इसे पूरा करूंगी। अब इस प्लास्टिक रैप को रोल करेंगे। अच्छे से टाइट होना चाहिए, पर इतना टाइट भी नहीं कि मिक्स हो जाए। जब ये हो जाए, इसके कोने को कैंची से काट देंगे और अब इसे पाइपिंग के लिए पेस्ट्री बैग में डाल देंगे। जी हाँ, हम डेकोरेटिंग स्टेज के लिए तैयार हैं। ये रही रेनबो फ्रॉस्टिंग। हाँ, ये काम किया। और देखो ये कोने से कितनी सुंदर लग रही है। बस थोड़ी सी और लो, ये पूरा हुआ। अब हम बीच में भी थोड़ी लगाएंगे। है तो ये कॉन्टेस्ट ही ना, तो इसे हम अच्छे से सजाएंगे।
टाडा, ये रहा मेरा केक। आपको पसंद आया?
उसने ये बनाया भी कैसे होगा, समझ नहीं आ रहा। और ये रहा तुम्हारा स्कोर।
ये!
क्या ये कैसा मजाक है? ये हो कैसे सकता है?
<laughs>
शांत हो जाओ, मैं हूँ अल्टीमेट चैंपियन। नहीं, मेरे लॉलीपॉप। जरा रुको, वो इसके नीचे ही गई है ना? लगता तो नहीं। क्या? उप्स, माफ करना। वो है कहाँ? ये क्या है? ओह, ये ठीक नहीं है। तुम्हारी लॉलीपॉप मिल गई लियाम। क्या इसके बाल उग गए हैं? मैं नहीं खा सकता। तुम ठीक कह रहे हो, पर ये ठीक कर सकते हैं। देखो। नहीं, छोड़ो इसे। लियाम, चलो भी। जरा रुको, मैं कितनी बुरी दोस्त हूँ। कुछ खा लेती हूँ। अरे हाँ, एक एप्पल को ऐसे काटें, इसे योगर्ट में डुबो दें। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल्स डालें और इसे सेट होने दें। और ये तैयार है। लियाम, मेरे पास तुम्हारे लिए लॉलीपॉप है। ओह, इसे भूल जाओ। ओह, ये जरा ये खा कर देखो। ये मेरी कैंडी से तो बहुत बड़ी है और जूसी भी। तुमने तो बहुत सारी बनाई है, ये जबरदस्त है। वो इस किचन को तो देखो। इधर आओ, बहुत अच्छा आइडिया है। चलो, शानदार। मैं भी ट्राई करता हूँ। रेडी सेट बूम! मजा आ गया। ये रहा एक प्लेन पिलो। ये हुई ना बात। मैं और किसे कलर करूँ? ये बहुत अच्छा लगेगा। ये और क्लीनिंग टूल्स को भी करेंगे, पॉकेट्स को भी। मैं सोच रही हूँ रेनबो हैट। वो वाह, अगला मैं करता हूँ। मुझे हमेशा से रेनबो हेयर चाहिए थे। हम इन पैनकेक्स का कुछ कर सकते हैं? हाँ, क्या ये खराब हो गई? मैं ट्राई करता हूँ। go ओ go. अभी भी ये ब्राउन है। हाँ, लगता है बैटरी लो हो गई। रुको, मेरे पास एक आइडिया है।
हम कलर पेन्स इस्तेमाल कर सकते हैं। पैनकेक्स को पेंट कर देंगे। नहीं, मेरे पास कुछ ऐसा है जो हम खा भी सकते हैं। बैटर में फूड कलरिंग डालें। देखो कितना अच्छा रेड कलर है। अब हम इसे इसमें डालेंगे। पूरा रेनबो बन गया। टडा! जादू की जरूरत किसे है? क्या तुमने वो सुना? यहाँ क्या हो रहा है? किसी ने मेरे लिए नाश्ता बनाया। ये कितना कूल है। मुझे अक्सर ऐसे ही सोना चाहिए। पार्टी में तुम्हारा स्वागत है दोस्तों। चलो अब मेहमानों का इंतजार करें। हाँ। कैंडी खाना चाहोगे? येलो नहीं सही रहेगा। ये ग्रीन पार्टी भी है। एमा, देखा, यहाँ बनी ना बात। तुम्हें लगता है कि ग्रीन बेहतर है? बीच में येलो रहेगा। ग्रीन। हाँ। अच्छा, तो देखते हैं। मैं भी चैलेंज के लिए तैयार हूँ। क्या तुम श्योर हो? अपना बोल हटाओ यहाँ से, समझे? ये गलत बात है। ये लो बकवास है एमा। नहीं, देखो तुमने क्या कर दिया। याइक्स। तो हम वहीं के वहीं आ गए। लेकिन मैं जानती हूँ, इन कलर्स को कंबाइन करना चाहोगे। पहले ग्रीन कैंडी को मेल्ट करेंगे। इसमें हेवी क्रीम डालेंगे। जब ये मिक्स हो जाए तो ग्लासेस को इस तरह टेढ़ा रखेंगे और इसमें डाल देंगे। इन्हें पूरा मत भरना। अब दूसरा कलर डालें। इन्हें ठंडा कर कर सर्व करें। बढ़िया है। वूहू! कोई कुछ मीठा खाना चाहेगा? Lemon and lime candy cups. मजे करो दोस्तों। ये सॉलिड है। इसे इस तरह निकालो। चम्मच से। चलो पार्टी करें। अरे यार, मुझे ब्रेड खानी है। चलो टोस्ट बनाएं। तब तक मैं बटर काटती हूँ। खैर, हो गया। कितने अच्छे से टोस्ट हो गए। अब बटर लगाएंगे। और मुझे बहुत सारा लगाना पसंद है, पर ये नाइफ से उतर क्यों नहीं रहा? हेलो, इससे चिपकना बंद करो। ये कैसे हो सकता है? निकल जाओ। शांत रहो। अब मैं बिल्कुल अच्छी नहीं रही। चलो शुरू करें। एमा, क्या कर रही हो? मुझसे पंगा नहीं। हाँ, और नाइस! लो, वो कमाल है। अभी भी यही है। दोबारा फेंको। एक और एप्पल। शानदार। ये लो कीवी और ऑरेंज भी। किसी को फ्रूट सैलेड चाहिए? ये रही एकदम ताजी स्लाइसेस। एक और। सच में? इसकी परेशानी क्या है? ओह, मेरे पास एक आइडिया है। ब्लेड पर वैक्स पेपर लगाएं। अब बटर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और पीसेस बिल्कुल तैयार हैं। आपको बस एक अच्छा कंटेनर चाहिए। इसे ब्रेड की स्लाइस पर लगाएं और अच्छे से फैलाएं। चीयर्स! फिर डालेंगे फ्लावर। कोई क्वेश्चन है? बताओ बच्चों। Yes sir. बहुत अच्छे। अब ध्यान से देखो, ये दिख रहे हैं। तुम्हें इन सबको बनाना है। चलो शुरू हो जाओ। ठीक है, शुरू करते हैं। रुको, अब क्या? मैं रेसिपीज फॉलो नहीं करती, जो मन चाहे मैं वो इस्तेमाल करती हूँ। एक्सक्यूज मी, चीटिंग मत करो। जो भी हो, मैं थोड़ा तो देख ही सकती हूँ। ओह नहीं, उसका ग्लास पकड़ लिया, पकड़ लिया। हाँ, किसी ने देखा? मैं इसे रख लेती हूँ और इस्तेमाल भी कर सकती हूँ। पहले सब यहाँ लगा देंगे। अब इसे ग्लास से काटेंगे। और सबसे मजेदार हिस्सा, इस पर अंडा डालेंगे और थोड़ा फ्लावर, थोड़ा और, और अब फ्राई करेंगे। देखो कितना अच्छा लग रहा है। अब इसे कट करेंगे और ये है एकदम मीठी और चीजी। थोड़ी डिप भी चाहिए। हे तेज, मेरा हो गया। और सब रोक दो। ये क्या चीज है? एकदम शानदार, लाजवाब। मैं क्या ही कहूँ, मैं एक बहुत अच्छी कुक हूँ। अभी भी बना रही हूँ लियाम। क्या? अगली बार एक और एक्स्ट्रा बनाऊंगी। ये बुक में कहा है।
इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। ऐसी ही और मजेदार वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।